हेलो दोस्त, Polity की क्लास नंबर 8 में आप सभी को स्वागत है। आपके प्यार भरे कमेंट के लिए बेहद शुक्रिया। आज हम लोगों ने कवर करने वाला जो टॉपिक वो है मूल अधिकार, यानी कि मूल अधिकार के जितने सारे तरह के थ्योरी हो सकते थे उन सारे के सारे हम लोगों ने इसमें कवर करने की बहुत ज़्यादा कोशिश की है और इसको बनाने में मुझे लगभग लगभग कई सारे दिन लगे हैं। इसमें जितने सारे तरह के क्वेश्चन बन सकते थे उन सारे के सारे क्वेश्चन को मैंने इंक्लूड कर रखा है। तो इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगा। एंड इसके से जितने सारा तरह के टॉपिक के क्वेश्चन आप तरह तरह के बन सकते थे उन सारे के सारे मैंने कंप्लीट कर दिया है। तो इसको अगर आप ध्यान से देख लेते हैं, जितनी देरी की वीडियो हो सकती थी, जितने देरी की हो सकती थी, मैंने उसको जो है वो सबको सब इंक्लूड कर दिया है। और जो है वो इसको देखने के बाद आपको कोई भी वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम लोगों ने इसको बिना फटाफट शुरू करते हैं। पहला नंबर आपको जो है सबसे पहले जो जान लेनी चाहिए कि आपका जो है वो थ्योरी कंप्लीट होनी चाहिए, क्योंकि अगर थ्योरी नहीं कंप्लीट होगा तो आप बिल्डिंग को कितना भी मजबूत बना दीजिए आपका बिल्डिंग गिर ही जाएगा। तो ये जो है वो मैंने अपने मन से नहीं लिखा, ये जो रोजगार विद अंकित के मैंने जो है वो क्लास परचेज किया था उसमें जो है वो नोट्स दी गई थी, उस नोट्स के माध्यम से हम लोगों ने पढ़ाने की कोशिश कर रखा। तो चलिए हम लोग शुरू करें। सबसे पहले जो हमारा आता है मूल अधिकार आता है, यानी कि मूल अधिकार जो आपका फंडामेंटल राइट है, जो कि आपका दुनिया के कोई भी ताकत आपको से नहीं छीन सकता। यानी कि फंडामेंटल राइट एक ऐसी चीज है जिसको कि कोई भी दुनिया की चीज जो है वो कोई भी दुनिया की ताकत है जिसको नहीं छीन सकता। ये आपका फंडामेंटल राइट है। फंडामेंटल राइट की अगर हम बात करते हैं तो ये भाग 3 में है जिसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है, और ये अनुच्छेद जो है वो 12 से आपका 35 में है। ये बात, इतनी बात आपको ध्यान में रखनी है, क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट आपको क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा कि मूल अधिकार जो है वो पार्ट कितने में है और अनुच्छेद कितने में है। तो ये आपको एकदम फुल्ली याद होने चाहिए। अब सबसे पहले हम देखते हैं कि सबसे पहले जो है वो मूल अधिकार जो है वो कहाँ से शुरू होती है, मतलब पूरी दुनिया भर में सबसे पहले कहीं ना कहीं तो आया होगा। तो वहां से हम देखते हैं कि सबसे पहले जो है वो पूरी दुनिया में कहाँ आया। तो आपको जानकर हैरानी होगी पूरे वर्ल्ड भर में, पूरे विश्व भर में किसी के पास जो है वो मूल अधिकार नहीं हुआ करता था। तब 1215 ईस्वी में, कब 1215 ईस्वी में ब्रिटिश में एक ब्रिटिश किंग हुआ करता था जिसका नाम रहता था जान। जैसे आपका कोई जान नहीं होता है तो बिल्कुल उसी तरह उसका नाम था जान। और उनके द्वारा एक आदेश पत्र लाया जाता है जिसको कहा जाता है चार्टर कहा जाता है। और लाने के बाद उनके द्वारा जो चार्टर के माध्यम से ब्रिटिश में यानी कि ब्रिटेन में जो है वो मूल अधिकार आ जाते हैं। इसके बाद एक जो आता है वहां पे जो और आते हैं एक अन्य अदर डॉक्यूमेंट्स आती है, यानी कि अन्य दस्तावेज आते हैं। कब आते हैं तो आप कहेंगे कि 1689 में आती है, जिसको कहा जाता है बिल ऑफ राइट कहा जाता है। आपको पता होना चाहिए कि 1689 1687 में आपका जो है वो अन्य दस्तावेज यानी कि अदर डॉक्यूमेंट्स आती है, जिसको कहा जाता है बिल ऑफ राइट कहा जाता है। इतनी बात आपको समझ में आ गई। जब ये आता है तो उस समय फ्रांस में, उसके बाद सेकंड जो आती है वो फ्रांस में आती है। तब उस समय फ्रांस में रेवोल्यूशन चल रहा था, रेवोल्यूशन जिसको हम लोग कहते हैं फ्रेंच रेवोल्यूशन कहते हैं, आपको ये बात पता होनी चाहिए। और वहां पे 1789 ईस्वी में यानी कि 1789 में मानव एवं नागरिकों के अधिकार का घोषणा पत्र, एक घोषणा पत्र आती है जिसको कहा जाता है the declaration of right, the declaration of right of man and citizen कहा जाता है। उसके बाद आता है अमेरिका। अमेरिका में संविधान उस समय उस टाइम बन के तैयार हुआ था 1787 ईस्वी में, आपको पता होगा 1787 ईस्वी में बना था। और रेवोल्यूशन जो चल रहा था फ्रांस में वो 1789 ईस्वी में चल रहा था। तो मैं आपको बताऊं कि अमेरिका में सबसे पहले जो संविधान बनकर के रेडी हो गया था वो 1787 ईस्वी में बन के हो गया था, और वहां पे इम्प्लीमेंट जो होना शुरू हो गया था वो 1789 ईस्वी में शुरू हो गया था। तब उस समय बाद में अलग से मूल अधिकार यानी कि मूल अधिकार को 1791 ईस्वी में जो है वो लागू कर दिया जाता है, यानी कि फंडामेंटल राइट को, बिल ऑफ राइट को क्या कर दिया जाता है 1791 ईस्वी में अमेरिका के संविधान में इंक्लूड कर दिया जाता है। तब पता चलता है कि एक मौलिक अधिकार चीज होती है। तब भारत ने उस अमेरिका के संविधान से मूल अधिकार को लेना चाहा और ले भी लिया। तो आपसे कैलकुलेटर में यह क्वेश्चन पूछा है कि मूल अधिकार जो है भारत के संविधान में इंक्लूड है, जो कि किस देश से लिया गया था, आप कहेंगे कि वो अमेरिका से लिया गया। इतनी बात आपको समझ में आ गई। अब हम चलते हैं असली ओरिजिनल मुद्दा पर। ये देखिए अब हमारे साथ असली ओरिजिनल चीज है। अब हम लोग जानते हैं ओरिजिनल कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि मूल संविधान, मूल संविधान यानी कि मूल अधिकार यानी कि Fundamental Rights. पहले जब शुरू शुरू आपका जो मूल अधिकार आया था तब उसको जो है वो आपका मूल अधिकार 7 हुआ करता था, लेकिन वर्तमान में बाद में इसको जो है वो 6 कर दिया गया। 44वां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 1978 के तहत आपका जो है वो आर्टिकल यानी कि संविधान से 31 और 19 के 1 के F को संपत्ति के अधिकार यानी कि राइट टू प्रॉपर्टी को हटा करके लीगल राइट बना दिया गया। आपको ये बात पता होना चाहिए कि संपत्ति को अधिकार यानी कि राइट टू प्रॉपर्टी को हटा करके वैधानिक यानी कि विधिक लीगल राइट बना दिया गया और उस आर्टिकल को 300 के 1 के भाग के 12 में पहुंचा दिया गया। इतनी बात आपको समझ में आ गई। आगे हम लोग चलते हैं आर्टिकल 12। आर्टिकल 12 की बात, आर्टिकल 12 की अगर हम बात करते हैं तो आर्टिकल 12 में राज्य यानी कि स्टेट को परिभाषित करता है, स्टेट को डिफाइन करता है यानी कि डिफिनिशिएशन करता है। उसमें कुछ ज्यादा कुछ याद करने के लिए उसमें 2-4 पॉइंट है। जैसे यहाँ राज्य का मतलब होती है कोई राज्य या तो यूपी या तो फिर कोई दिल्ली नहीं होती है, बल्कि यहाँ राज्य का मतलब होती है भारत होती है, यानी कि आपका इंडिया होती है, यानी कि समूचे इंडिया यानी कि एक कंट्री की बात किया जा रहा है यहाँ पे। तो भारत सरकार एवं संसद यानी कि इंडियन गवर्नमेंट ऑफ पार्लियामेंट, पहली पॉइंट ये हो गया। दूसरी पॉइंट हमारे पास ये हो गया कि राज्य सरकार एवं विधान मंडल यानी कि स्टेट गवर्नमेंट ऑफ लेजिस्लेटर। और थर्ड नंबर आती है आपका सभी स्थानीय प्राधिकारी यानी कि ऑल लोकल अथॉरिटी।
और चौथा जो आती है वो अन्य प्राधिकारी यानी कि अदर अथॉरिटी। इन सब चीजों को आपको जो है वो आर्टिकल 12 में की गई है। उसके बाद आर्टिकल 13 की बात करते हैं। आर्टिकल 13 में आपका जो है वो मूल अधिकारों से असंगत विधियां, असंगत विधियां कहने का मतलब ये हुआ हमारे पास कि मतलब कि कोई भी आपके जो पूरे आपको जिस भी कंट्री में रहते हैं तो उस गवर्नमेंट के तरफ, मतलब जिस भी सॉरी जिस गवर्नमेंट के, भारत के हम लोग पढ़ रहे हैं तो भारत के जो गवर्नमेंट है वो कोई भी ऐसी कानून नहीं लाया जाएगा, भारत सरकार के तहत कोई भी ऐसी कानून नहीं लाया जाएगा जिसके तहत जो है वो हमारे मूल अधिकार जो दिए गए हैं उसका उल्लंघन हो, जिसका हनन हो, यानी कि एक्सपेक्टेशन हो, ऐसी कोई भी कानून नहीं लाया जाएगा। यानी कि law inconsistent with fundamental right, कोई भी ऐसी जो है वो कानून नहीं लाया जाएगा जिसको जो है वो जिससे को हमारे समाज के जो वो हनन हो जाए, हमारे समाज को जो एक्सपेक्टेशन हो जाए, ऐसी कोई भी सरकार के तरफ से कोई भी ऐसी कानून नहीं लाया जाएगा, ऐसा आर्टिकल नंबर 13 में कहा गया, मूल अधिकारों के असंगत विधियां। उसके बाद आपका आर्टिकल 13 को मूल अधिकारों का सुरक्षा कवच कहा गया, यानी कि आपका सेफगार्ड ऑफ फंडामेंटल राइट, यानी कि फंडामेंटल आपका जो पूरे कॉन्स्टिट्यूशन होता है उसको जो है वो सेफ गार्ड, यानी कि मौलिक अधिकार का जो है वो सेफ गार्ड, यानी कि उसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है उसको, सुरक्षा गार्ड कहा जाता है। और आर्टिकल 13 की अगर हम बात करें तो आर्टिकल 13 के अनुसार न्यायालय यानी कि कोर्ट को मूल अधिकारों को क्या आर्टिकल 13 को आपका जो है वो न्यायालय यानी कि कोर्ट को मूल अधिकारों का सजग प्रहरी, सजग प्रहरी का मतलब यह है कि मतलब न्यायालय जो आपका कोर्ट है उसको वॉच डॉग कहा गया है। किसको? आर्टिकल 13 को कहा गया, यानी कि why this the court has been called the watch dog fundamental right कहा गया। अच्छा, अब हम लोग जो बात कर रहे हैं, देखिए आपका जो पहले साथ था आर आप जो होगी 44वां संविधान संशोधन, 44वां कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1978 के तहत उसको हटा दिया गया, 31 और उसका 19 के 1 के F को हटा दिया गया, जो कि राइट टू प्रॉपर्टी से हटा करके उसको लीगल राइट बना दिया गया। तो एक तो हट गया, ठीक है, तो बाकी तो 6 होंगे, तो बाकी तो 6 हमको जुड़ाइए, तो आपका 6 कुछ इस तरह। सबसे पहले जो हमारा है समानता का अधिकार यानी कि राइट टू इक्वालिटी, जो कि 14 से 18 में दी गई है। मैं आपको इसको ट्रिक से भी याद करवाऊंगा। दूसरी हमारी है स्वतंत्रता का अधिकार यानी कि राइट टू फ्रीडम, जो कि 19 से 22 में है। और तीसरा आपका है शोषण के विरुद्ध अधिकार यानी कि right against to explosion, जो कि 23 से 24 में है। उसके बाद हमारा पास चौथा नंबर में आपका जो है <clears throat> चौथा में आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार यानी कि 25 से 28। उसके बाद में संस्कृति एवं शिक्षा का अधिकार यानी कि 29 से लेकर के आपका 30। उसके बाद में 6 आपका है संवैधानिक उपचारों का अधिकार यानी कि राइट टू कॉन्स्टिट्यूशन remaining. और आर्टिकल 32 के बारे में यहाँ पे नोट में ये लिखी गई है कि आर्टिकल 32 को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब ने आपका जो है वो आपका संविधान का क्या कहा, संविधान का आत्मा कहा। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम लोग चलते हैं यहाँ पे समानता का अधिकार यानी कि राइट टू इक्वालिटी, जो कि 14 से 18 में, 14 में आपकी क्या है, तो 14 में आप देख लीजिए, 14 में आपका है, 14 में आपका क्या, 14 में है विधि के समक्ष, क्या है जी आपका है विधि के क्या है 14 में, 14 में आपका जो है वो आपका विधि के समक्ष, 14 में आपका विधि के, 14 में आपका जो है वो विधि के समक्ष समानता एवं समान संरक्षण यानी equality before law and equal protection, यानी कि विधि के समक्ष समानता एवं संरक्षण, यानी कि इसका कहने का मतलब ये है कि आपका जो है वो जो आर्टिकल 14 है वो आपका जो है वो इस मतलब कि जितने भी सारे तरह के इंसान है, जितने सारे तरह के आपका पर्सन है, उस सभी के लिए ये जो है वो सभी को ये दिया जाएगा। ये जो विधि के समक्ष समानता है, जो दो विधि के समक्ष समानता एवं समान संरक्षण, ये जो है वो दो देश से लिया गया। समान संरक्षण जो लिया गया वो आपका यूएसए से लिया गया और विधि के समक्ष जो लिया गया वो आपका ब्रिटेन से लिया गया। ये दो देश को मिलाकर के लिया गया। ये जो है वो आपका सभी व्यक्तियों के लिए है, सभी व्यक्तियों के लिए प्राप्त है। ये 14 जो आपका है, मतलब 14 अगर पूछा है कि सभी फॉर्मर और आपका जो है वो सिटीजन होती है, वो सभी के सभी के लिए, सभी के सभी के लिए ये मौजूद है। कोई स्पेशल पर्सन के लिए, कोई स्पेशल पर्सन के लिए ये बिल्कुल भी नहीं है कि हाँ कोई स्पेशल पर्सन के लिए है। उसके बाद में मैं अगर बताऊं तो उसके बाद आपका जो है वो नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत, नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत यानी कि आपका जो है नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत का मतलब क्या हुआ, यानी कि आपका जो है वो प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल जस्टिस। नैसर्गिक न्याय का सिद्धांत कहने का मतलब ये है कि यहाँ जो है वो एक नैसर्गिक न्याय का जो सिद्धांत है वो इस किस मामला में खुल के आया, तो एक जो होता है वो उस समय मिनर्वा मिल विवाद होती है, मिनर्वा मिल वर्सेस आपका यूनियन ऑफ इंडियन 1980 में ये विवाद होती है। तब सुप्रीम कोर्ट ने मिनर्वा मिल विवाद जो कि आर्टिकल 14 को नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत के तहत ये कहा कि आपका सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आपका जो है संविधान का मूल ढांचा है, आपका आर्टिकल जो 14 है वो मिनर्वा मिल विवाद हुआ 1980 में भारत संघ के तहत। तब सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि आपका संविधान का मूल ढांचा है यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन यानी कि आर्टिकल 14। यहाँ पे कोई कोई लड़का ये पूछ लेते हैं कि आपका जो है वो जैसे मैंने क्या आपको बताया कि जो आपका जो आपका आर्टिकल है, क्या है आर्टिकल 31 और 19 के 1 के एफ संपत्ति का अधिकार है, जो कि राइट टू प्रॉपर्टी है, जो कोई आपका लीगल राइट बना दिया गया है, इसको आप कानूनी अधिकार बना दिया गया है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो है वो आपका अब कानूनी अधिकार बन गया। यानी कि मान लीजिए आप पिताजी हैं, आपके कोई पिताजी हैं और उनके 5 बच्चे हैं, जिसमें 2 बेटियां हैं और 3 उनके बेटे हैं। तो आपके पिता की जो प्रॉपर्टी है, आपके पिता की जो प्रॉपर्टी है, जैसे कि मैंने आपको कहाँ बता रहा था, यहाँ पे आपको बता रहा था समानता का अधिकार, यानी कि आपका जो है यहाँ कहाँ बता रहा था, संपत्ति का अधिकार था। आपके पिताजी के 5 बेटे, आपका पिताजी के 5 बेटे हैं, आपका पिताजी के 5 बेटे हैं, तो उनमें जो है वो 5 हिस्सा लाएगा। मतलब कि ऐसा नहीं है कि आपके बेटी के लिए अलग होगा। कई सारे लड़कियां इसमें खुश हो रहे हैं, कई सारे लड़के जो है वो अलग तरह के मुंह बना रहे होंगे, लेकिन मैं बताना यह चाहता हूँ कि ये रियलिटी है। आपके पिताजी के जितने भी बच्चे हैं उन सभी के सभी के पास जो है वो सभी के हिस्सा लेने का अधिकार है और सभी को हिस्सा लिया जाएगा। तो ये बात हो गई। चलिए अब हम लोग आगे बात करते हैं, तो मूल अधिकार पार्ट 2 आ गया, पार्ट 2 नहीं है, यहाँ से देखते हैं। तो यहाँ तक हो गया था अनुच्छेद 32 तक हम लोगों ने करते समानता का अधिकार, हमने देख लिया था कि समानता का अधिकार क्या है। जो यहाँ तक नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत जो वो किस मामले में कुछ कहते हैं, मिनर्वा मिल 1980 में यूनियन ऑफ इंडियन संघ में एक विवाद है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि संविधान का मूल ढांचा है 14 basic structure of Indian constitution. इतनी बात समझ में आ गया जी, आप कहेंगे बिल्कुल। चलिए अब हम लोग इसके बारे में और भी कुछ जानते हैं कि यानी कि आगे आ जाइए। अब जो आती है वो आती है, अब जो आती है वो आती है मूल अधिकार, यानी कि मूल अधिकार जो आती है वो आपका 15 आती है, यानी कि आर्टिकल नंबर 15 आती है। आर्टिकल नंबर 15 में क्या कहा गया, आर्टिकल नंबर 15 को आप ध्यान से देखिएगा, यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज्यादा बनते हैं कि धर्म के आधार पर नागरिकों के साथ कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा, यानी कि prohibition discrimination on ground of religion, यानी कि धर्म के आधार पर किसी भी नागरिक के साथ, चाहे तो कोई भी धर्म हो, वो किसी के साथ वो कोई भी छुआछूत नहीं किया, सॉरी छुआछूत नहीं, कोई भी धर्म के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। अगर भेदभाव किया जाता है तो इसके लिए न्यायालय जो है वो एक्शन लिया जाएगा। 15 के 1 यानी कि 15 क्लोज 1 में यह कहा जाता है कि केवल धर्म जाति जन्म का धर्म जाति वंश जन्म स्थान आदि के आधार पर नागरिकों के मध्य भेदभाव नहीं किया जाएगा, यानी कि discrimination of the based of caste religion और आपका जो है वो जेंडर, इन सभी के आधार पर नहीं किया जाएगा। और नीचे में लिखा हुआ गया हमारे पास कि 15 क्लोज 2 में यह बात क्या है कि आपका धर्म जाति जन्म स्थान और भेदभाव ये सब नहीं किया जाएगा। और इन सब के मामला में धर्म के मामला में तालाब, कुआं, होटल, दुकान एवं सार्वजनिक स्थानों पर भी कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। आपको जो है अगर ये भेदभाव करते, ये भेदभाव नहीं करना है, इस पर जो है वो सरकार द्वारा यानी कि संविधान के द्वारा इस पर न्यायालय के द्वारा इन चीजों पर प्रतिबंध लगाया गया है।
उसके बाद 15 के सप्लोज 3 आती है, 15 सप्लोज 3 आती है, उसमें कहा गया है कि आपका स्त्रियों एवं बच्चों की विशेष स्थिति के आधार पर राज्य विशेष प्रावधान करेगा, यानी कि स्त्री एवं बच्चों की विशेष स्थिति के आधार पर राज्य जो है वो विशेष प्रावधान करेगा, यानी कि स्पेशल प्रोविजन। ये यानी कहने का मतलब यह है कि स्त्री और बच्चे जो हैं उनको विशेष रूप में आपका जो है वो प्रावधान यानी कि स्पेशल प्रोविजन दिया जाएगा। जैसे मैं अगर बताऊं कि बच्चों की शिक्षा के मामले में आपका जो है वो प्रोविजन दिया जाएगा। उसके बाद महिला कल्याण यानी कि वोमन वेलफेयर के मामले में उसको दिया जाएगा, महिला आयोग के मामले में उनको दिया जाएगा। उसके बाद हमारे आता है 15 के सप्लोज 4 आती है, जिसमें फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1951 में होती है, जिसमें ये जोड़ी जाती है बात कि समाज एवं शैक्षणिक रूप से जो पिछड़े वर्ग हैं उनको जो है वो शिक्षण संस्थान में आरक्षण दिया जाएगा, यानी कि एजुकेशन इंस्टीट्यूट में रिजर्वेशन उनको मिलेगा। किसको मिलेगा? जो सामाजिक एवं शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग हैं उनको। ये बात कहा गया है 15 के सप्लोज 4 में, केवल सरकारी संस्थान में की बात किया गया। लेकिन बाद में एक मामला हो जाती है, उसके बाद में 15 के सप्लोज 5 में ये बात कही जाती है कि नहीं, ये हमारे साथ गलत हो रहा है। उसके बाद में होता है 93 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 2005 में होती है, जिसमें कहा जाता है कि नहीं, अब जो है वो प्राइवेट इंस्टीट्यूट यानी कि निजी संस्थान में भी आप जो है वो जो लोग पिछड़े जाती हैं उनको जो है वो दिया जाएगा, रिजर्वेशन दिया जाएगा। उसके बाद हमारे आते हैं 15 के 6, यानी 15 के 6 आते हैं, यानी कि 103वां संविधान संशोधन 2019, जिसमें ये बात आती है निकल करके कि बाकी सबको तो दिया गया, SC ST को दिया गया, मतलब ये संविधान में लिखा गया कि 50% से ज्यादा जो है वो किसी भी हालत में किसी को आरक्षण नहीं दिया जाएगा। तो ऐसे में क्या होती है कि 50% तो मिल गया SC ST को लिए, SC को आपका हो गया 15% मिला, और ST को 7.5% मिला, और OBC को 27% मिला, ये बात हो गई। अब जो है कि 103वां संविधान संशोधन 2019 में 103वां संविधान संशोधन 2019 में ये बात आती है, जोड़ा जाता है बाद में कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, यानी कि आर्थिक रूप से जो कमजोर वर्ग है, यानी कि EWS यानी कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन जो आती है उनको भी 10% दिया जाएगा। तब हो जाती है हंगामा हो जाती है। ऐसे में जो है वो आप तो कहता है कि 50% से ज्यादा तो मिलने वाला है था नहीं, और पहले ही SC को मिल गया 15% और ST को मिल गया 7.5% और OBC को 27% हो गया, और टोटल जो हो गया वो 49.5% हो गया है। ये इतना बात समझ में आ गई।
आप कहें बिल्कुल, तो आप जो है वो 10% EWS को कहाँ से दिया जाएगा? तब भारत के मुख्य न्यायाधीश यानी कि भारत के सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के पास ये मामला आती है। यू यू ललित जिसका नाम रहती है, यू यू क्या नाम थी, यू यू ललित नाम रहती है। 15 के 6, यहाँ 15 में तो यू यू ललित नाम रहती है। तो उनको मैं अगर बताऊं कि जो वो डिसीजन नहीं देते हैं, वो डिसीजन नहीं देते हैं कि हाँ जो आप तो जोड़ ही नहीं सकते हैं, लेकिन उसके अगेंस्ट में क्या हो जाती है, 3 और 2 के रेशियो में वो डिसीजन आ जाती है 8 अक्टूबर 2019 को कि हाँ जो है वो EWS को 10% जो है वो आपका जो आरक्षण मिलेगा। 3 और 2 के रेशियो में पास हो जाती है। इन्हें कि जो आपका सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश यानी कि यू यू ललित जो है, जो भी आपका जो है वो 9 का डिसीजन में रहती है, लेकिन 9 के डिसीजन में रहती है, तब आपका जो 3 और 2 के रेशियो में वहां से पास हो जाती है। यानी कि तीन वकील जो है वो आपका यस रहते हैं और 2 वकील जो है वो ना रहते हैं, यानी कि आपका जो है पास हो जाते हैं, ज्यादा वाला का पास हो जाती है। ऐसे में क्या हो जाती है, वहां से पास होकर निकल जाती है। अब होती है, अब जो आती है हम आर्टिकल नंबर 16 आती है, यानी कि अवसर की समता, यानी कि इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी आती है। Equality of opportunity आती है, जिसमें होती है क्या होती है, लोक नियोजन में यानी कि लोक नियोजन के गवर्नमेंट जॉब में सभी को बराबरी का अधिकार होगा। यानी कि 16 के 1, 16 सबक्लॉज 1 और 16 सबक्लॉज 2 में ये कहा जाता है कि लोक नियोजन यानी कि गवर्नमेंट जॉब में सभी को बराबरी का अधिकार मिलेगा, यानी कि कोई भी भेदभाव नहीं किया जाएगा। उसके बाद आता है 16 सबक्लॉज 4 आती है, जिसमें राज्य पिछड़ा वर्ग यानी कि बैकवर्ड कास्ट को जिनका प्रतिनिधित्व यानी कि रिजर्वेशन सरकारी नौकरियों राज्य पिछड़ा वर्गों यानी कि बैकवर्ड क्लास को जिनका प्रतिनिधित्व यानी कि रिप्रेजेंटेशन यानी कि सरकारी नौकरियों में कम है को आरक्षण दिया जा सकता है। यानी कि राज्य पिछड़े वर्ग यानी कि बैकवर्ड कास्ट को जिनका प्रतिनिधित्व रिप्रेजेंटेशन जो है वह सरकारी नौकरियों में कम है, यानी कि आरक्षण है। यानी कि इसका कहने का मतलब ये है दोस्त कि जैसे मैं अगर बताऊं आपको कि इसका जो कहने का मतलब है कि जैसे मान लीजिए आपका जो है, जैसे मान लीजिए आप रह रहे हैं, जैसे यूपी पुलिस आपका एग्जाम हो रहा था और यूपी पुलिस एग्जाम हो रहा था, उसमें क्या होता है कई सारे पहाड़ी क्षेत्र वाले भी लोग जो है वो भर रहे थे और कई सारे जनरल वाले भी भर रहे थे। तो इसमें होती है कि जो पहाड़ पर रहते हैं लोग उनको जो है वो हाइट में आरक्षण दिया जाता है। हाइट में आरक्षण दिया जाता है इसलिए क्योंकि आपका जो है <clears throat> वो जो है पहले से पीछे हुआ था, तो उसको आरक्षण दे करके आपके जो है वो सामान लाया जाता है। यानी कि यूपी पुलिस में आपका जो है वो हाइट को रिजर्वेशन दिया जाता है, यानी कि उसको कम करके आपका जो है वो आपके बराबरी लाना चाहते हैं। ये 16 के 4 में कही गई बात है, तो इसलिए उसको जो है वो आरक्षण दिया जाता है। राज्य पिछड़े वर्ग को जिनका प्रतिनिधित्व सरकारी नौकरियों में कम है को आरक्षण जिनका दिया जा रहा है। उसके बाद 16 सबक्लोज 6 आती है, जिसमें 103वां संविधान संशोधन 2019 में जोड़ा जाता है, यानी कि जनरल सवर्णों को, यानी कि 10% जो है वो EWS के मामले में 16 सबक्लोज 6 में कहा जाता है कि इकोनॉमिक वीकर सेक्शन है कि सरवन जाति के जो आरक्षण है उसमें जो है वो उसको 10% का जो है वो छूट दिया जाता है। जैसे कि आप देख सकते हैं कि EWS में जो है वो आपका 10% की छूट दिया जाता है। उसके बाद हमारे आते हैं 17, यानी कि अस्पृश्यता का अंत, यानी कि आप कह सकते हैं कि एवोल्यूशन अनटचेबिलिटी, यानी कि अनटचेबिलिटी यानी कि अस्पृश्यता का अंत आती है, यानी कि एवोल्यूशन अनटचेबिलिटी। इसमें क्या होती है, अब इसमें हम लोग जान लेते हैं कि इसमें जो है वो छुआछूत के बीमारी को जो है वो अंत किया जाता है, यानी कि जो अस्पृश्यता जो होती है, अस्पृश्यता जो होती है जिसमें आप किसी से घृणा मानते हैं किसी को, कि जब कोई भी इंसान आती है आपके यहाँ खाना खाने या तो फिर किसी भी मामले में आपके यहाँ काम करने आती है, तो इस मामले में आप जो है वो उनसे दूर से बात करते हैं। तो इस मामले में जो है वो संविधान जो है वो इसको लीगल मानती है, सॉरी अनलीगल मानती है, यानी कि एवोल्यूशन अनटचेबिलिटी यानी कि अस्पृश्यता का इसमें जो है वो संविधान के अंत करने के लिए बोल रहा है। यानी कि अगर ऐसा आप करते हैं, भेदभाव अगर करते हैं और अगर आपको न्यायालय में ये शिकायत चली जाती है कि मेरे साथ अगर भेदभाव किया जाता तो आपको जो है अस्पृश्यता का उपाधियों में 1955 में एक एक्ट बनाई जाती है, यानी कि बनाई जाती है आपकी जो अनटचेबिलिटी एक्ट 1955 के तहत जो बनाई जाती है कि 500 यानी कि 500 रुपया आपको जो है वो अगर इस मामले में पकड़ाया जाता है तो 500 रुपया आपको जो है जुर्माना दिया जाता है, और नहीं तो फिर आपका 6 मंथ का जेल हो जाता है, और या तो फिर आपको जो है वो दोनों सजा मिल सकती है। तब इसको जो है वो नाम यानी कि ऑफेंस यानी कि नाम बदला जाता है। 1976 में जो है वो आपका नाम बदला जाता है और इसको जो है सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 में इसको नाम बदल दिया जाता है कि सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 कर दिया जाता है। लेकिन 1955 है लेकिन 1976 में बदला जाता है। तब जो है वो आपका इसमें भी आपका 500 रुपया और आपका 6 माह का सजा दिया जाता है, या तो फिर दोनों किया जाता है। उसके बाद 17 के बाद हमारे आते हैं 18। 18 में आपका जो होती है वो का उपाधियों का अंत होता है, यानी कि एवोल्यूशन ऑफ टाइटल। यानी कि पहले जब हमारे भारत आजाद नहीं हुआ था तब जो लोग होते थे वो अपने नाम के आगे जो है वो टाइटल लगाया करते थे। यानी कि टाइटल कहने का मतलब जैसे महाराज लगाते थे, सुल्तान लगाते थे, बादशाह लगाते थे, रामदुल्ला क्या लगाते थे, राय बहादुर, ऐसा कुछ करके लगाते थे। तो उन सबको क्या करता है कि उन सबको जो है वो संविधान जो है वो असंवैधानिक मानता है, माने कि उसको जो है खत्म करने के लिए ये बोलता है कि उपाधियों का यहाँ पे जो है वो खत्म हो गया था। इतनी बात हो गई। अब जो आती है <clears throat> वो हमारी आती है 18 आती है, यानी कि 18 कहने का मतलब है कि 18 जो स्वतंत्रता का, सॉरी 18 में आपका उपाधियों का अंत हो गया था, यानी कि स्वतंत्रता का अधिकार। अब स्वतंत्रता का अधिकार जो आती है वो आपका 19 में आती है, यानी कि 19। अब स्वतंत्रता के मामले में जो आपको 6 प्रकार की स्वतंत्रता दिया जाता है, क्या जाता है, 6 प्रकार की आपको स्वतंत्रता दिया जाता है। इसमें जो है वो आपको स्वतंत्र रहने के लिए मामला कहा जाता है, यानी कि आपका जो अनुच्छेद 19 के अंतर्गत वर्तमान समय में हमें कुल 6 स्वतंत्रता अधिकार के रूप में प्राप्त होती है। 7 तरह के स्वतंत्रता का उल्लेख था, लेकिन 19 के एफ संपत्ति के अधिकार को खत्म कर दिया जाता है। अब 6 प्रकार की स्वतंत्रता दिया जाता है, कौन कौन दिया जाता है, मैं आपको ट्रिक से भी याद करवाना ये चाहता हूँ <clears throat> कि ट्रिक आपका जो है क्या है, जिसे क्या क्या का आपका स्वतंत्रता दिया जाता है, तो आपका है कि वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दिया जाता है, यानी कि freedom of speech and expression दिया जाता है, बोलने की स्वतंत्रता दिया जाता है, प्रेस की स्वतंत्रता दिया जाता है, झंडा फहराने की स्वतंत्रता दिया जाता है, रहने की स्वतंत्रता दिया जाता है। इन सब का एक ट्रिक है बहुत ही अच्छा, आप ऐसे याद रख लीजिए कि जो आपको स्वतंत्रता दिया जाता है, जैसे कि मैं अगर आपको लिख के यहाँ पे बताऊं तो आपका जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा वो हो जाएगा क्या हो जाएगा, यहाँ पे मैं अगर आपको बताऊं तो वो हो जाएगा आपका वोस हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका हो जाएगा जाकर के बोस हो जाएगा। उसके बाद में आपका हो जाएगा जाकर के संग हो जाएगा, फिर आपका हो जाएगा जाकर के आया संग, वोस संग आया बस व्यापार किया, क्या आया बस व्यापार किया। अब जो है वो यहाँ से यहाँ ट्रिक बन जाती है कि आपका बोस मतलब बोलने का स्वतंत्रता है, और उसके बाद में सा वो सा का मतलब होती है आपका जो सभा करने की स्वतंत्रता है। उसके बाद में सा का मतलब है संघ बनने की स्वतंत्रता है। उसके बाद में आने जाने की स्वतंत्रता है। उसके बाद में व से बसने या आने जाने की स्वतंत्रता है। उसके बाद में सा से आपका संपत्ति का अधिकार जो है वो तो है ही नहीं, संपत्ति का अधिकार जो खत्म कर दिया गया। उसके बाद में बस बस बस।
व्यापार एवं जीविका चलाने की स्वतंत्रता आपको है। उसके बाद में आपका किया से आपका है कि यानी कि अपराधों के लिए दोष सिद्धि से संबंधित है। ये जो है वो आपका ट्रिक है। उसके बाद में हमारे आते हैं 20 आते हैं, क्या आते हैं 20 आते हैं। और 20 में हमारे जो है वो बहुत ही ज्यादा अच्छी अच्छी बात कहा गया, यानी कि दोष सिद्धि से संरक्षण, यानी कि protection in respect conviction, यानी कि आपका जो दोष सिद्धि कहने का मतलब ये हमारे पास है, दोष सिद्धि कहने का मतलब ये है कि किसी भी व्यक्ति को तब तक आप दोषी नहीं मान सकते हैं जिस समय वो कार्य किया गया था, जिस समय कार्य किया गया था और वो अपराध की श्रेणी में नहीं आता था, उस समय तक आप जो है वो किसी भी इंसान को दोषी नहीं मान सकते थे। अब जो होती है कि अब 20 सप्लोज 1 में कहा गया हम दोष सिद्ध संरक्षण हो गया। अब जो 20 के सप्लोज 1 में कहा गया कि कार्योत्तर विधियों से संरक्षण, यानी कि protection from ex post facto law, यानी कि कार्योत्तर विधियों का संरक्षण। यानी कहने का मतलब है कि जब तक कोई व्यक्ति जो है वो वयस्क ना हो जाए, यानी कि 18 साल का ना हो जाए, उसे फांसी की सजा जो है वो नहीं दिया जाएगा। क्या है, फांसी का सजा नहीं दिया जाएगा उसको जो है वो मतलब कि उसको जो है वो जेल में आप नहीं बंद कर सकते हैं। और मतलब कि उसको जो है वो जुवेनाइल कोर्ट के द्वारा जो है 3 साल का मैक्सिमम सजा होगी ऐसे में। लेकिन उस केस के बाद जो है वो क्या हो जाती है, एक अधिनियम बन जाती है। क्या बन जाती है, एक अधिनियम बन जाती है। जैसे इसी के मामले में एक जो है वो एक दिल्ली में मेहरौली गैंग रेप होती है। आपको याद होगा कि दिल्ली में जो होती है वो मेहरौली गैंग रेप हो जाती है, जिसमें एक लड़का रहता है जिसका एज जो रहती है वो आपका 18 साल से कम रहती है, यानी कि जिसका नाम रहता है विनय पाठक, और उसका जो है वो 17 साल से कम एज रहती है, यानी कि लगभग लगभग 16 साल 18 साल से कम रहती है। तो ऐसे में जो है वो न्यायालय तो उनको सजा नहीं दे सकती है और आपका फांसी नहीं दे सकती है। तो ऐसे में जो है वो ये तो अलग हो गया। लेकिन उसके बाद जो है वो 18 साल के बाद उस मेहरौली गैंग रेप के बाद जो है वो एक जो है वो क्या क्या आता है, एक जो है वो उसमें अधिनियम बनाई जाती है कि कोई भी व्यक्ति अगर वह जघन्य अपराध करता है, यानी कि कोई रेयर केस अगर होती है उसके मामले में, तो उसकी अडल्ट एज 16 ईयर मान ली जाएगी। कितनी मान ली जाएगी, 16 ईयर मान ली जाएगी, और उसको जो है वो उसके बाद जो है वो उसकी केस फाइल किया जाएगा। तो ऐसे में जो है वो विनय पाठक का फायदा मिल जाता है मेहरौली गैंग रेप के बाद विनय पाठक। अब पाठक को उसका जो है वो सजा नहीं मिलेगा। सजा इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि अधिनियम जो बना है वो बाद में मिला है और उनकी जो कांड हो गया बाद में मिला, तो यानी कि विनय पाठक के बाद जो है वो अधिनियम बनती है। उसके बाद में हमारी आती है 20 के 2 आती है। क्या आती है? 20 के 2, यानी कि 20 सप्लोज 2 आती है, दोहरे दंड से संरक्षण, यानी कि अगर हम कह सकते हैं कि किसी भी व्यक्ति को एक अपराध के लिए दो बार सजा आप नहीं दे सकते हैं। ये जो है वो क्या कह सकते हैं, protection from dual jeopardy, यानी कि आप किसी भी व्यक्ति को जो है वो एक अपराध के लिए दो सजा जो है आप नहीं दे सकते हैं। उसके बाद में आपका है 20 के 3, 20 के 3 यानी कि 20 सप्लोज 3, जिसमें आपका आत्म अभिशासन से संरक्षण, स्वयं के खिलाफ गवाही देने के खिलाफ मजबूर नहीं। यानी इसका मतलब ये हुआ कि यानी कि जब दोष सिद्ध ना हो जाए किसी भी व्यक्ति तब तक आपको उनको सजा नहीं दे सकते हैं। और कोई भी व्यक्ति यानी कि कोई भी जो आपका कोई भी इंसान जो किसी भी व्यक्ति अपनी मर्जी से जो है वो अपनी जो है वो अपनी खुद की गवाही जो है वो आपका नहीं दे सकती है। क्या नहीं दे सकती है? आपकी खुद की गवाही जो है वो आप नहीं दे सकती है। ऐसा इसमें लिखा गया है 20 के सप्लोज 3 में कि आत्मविश्वास अभिशासन से संरक्षण स्वयं के खिलाफ जो है वो गवाही देने के लिए मजबूर नहीं किया जाएगा। यानी कि आपका प्रोटेक्शन फ्रॉम सेल्फ इनक्रिमिनेशन, यानी कि आप खुद के खिलाफ जो है वो आप गवाही नहीं दे सकते हैं। ऐसा 20 के सप्लोज 3 में ऐसा कहा गया। उसके बाद हमारी आती है आर्टिकल नंबर 21 आती है। 20 मैंने आपको बता ही दिया कि 20 में जो ऐसा कहा गया है कि आपका जब तक दोष सिद्ध ना हो जाए किसी भी व्यक्ति को आपका जो है वो एग्जीक्यूट नहीं किया जाएगा, दोषी नहीं माना जाएगा। ये बात जो है वो आपका 20 में दोष सिद्ध संरक्षण में कहा गया। उसके बाद हमारी आती है, क्या आती है? उसके बाद हमारी जो आती है वो आती है आपका, उसके बाद आती है 21 आती है। 21 में अगर प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता यानी कि निजता स्वतंत्रता, यानी कि protection of life and protection liberty, ये लिबर्टी। अब 21 में क्या कहा गया, मतलब एक प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का मतलब है कि किसी भी व्यक्ति को अपनी मर्जी से शादी करने का अधिकार है। ये आपका जो है वो पर्सनल राइट है, आपका पर्सनल राइट है कि आप जो है वो अपनी मर्जी से शादी कर सकते हैं। जैसे कुछ टाइम पहले जो है वो आपका नरेंद्र मोदी मतलब गवर्नमेंट की तरफ से यह आदेश आया था कि आपका जो है वो आधार कार्ड जो है वो सभी चीज से लिंक होने चाहिए, तभी आपका काम हो जाएगा। तो ऐसे में आपका जो है वो कोलकाता गवर्नमेंट ने एक फाइल दर्ज कर दी, केस दर्ज कर दी कि ये तो हमारे जो है वो पर्सनल प्रॉपर्टी आ जाती है, यानी कि पर्सनल हमारा सेफ्टी आ जाती है, तो इन सबको सभी चीज में हम जो है वो आधार कार्ड से लिंक क्यों करें, हम नहीं कर सकते। इसके मामले में जो है वो ये जो है वो क्योंकि आधार कार्ड जो है वो निजता के अधिकार को तोड़ रहा था, तो इस मामले में जो है आप जो है वो आप सब चीज में आधार कार्ड जरूरी नहीं है, यानी कि बैंक और इस मन में जो है वो आपका उतना जरूरी नहीं है, क्योंकि जो है वो आपका कोलकाता गवर्नमेंट ने इस मामले में जो है वो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता यानी कि निजता स्वतंत्रता के मामले में ये जो है वो तोड़ रही थी, इसलिए इसको खत्म कर दिया गया। अब 21 के सप्लोज 1 आती है। 21 सप्लोज ए कहने का मतलब ये है कि आपका जो कुछ इस तरह से ए रहेगा तो आपका कुछ इस तरह से रहेगा, ए रहेगा तो आपका जो है वो बाद में जोड़ा गया है, और आपका छोटा ए रहेगा तो आपका जो है पहले से वो है। तो शिक्षा का अधिकार यानी कि right to education, right to education यानी कि 21। अब 21 के ए में ये बात कही गई है कि आपका शिक्षा का अधिकार, एक जो मामला होती है आपको याद होगा कि केशवानंद भारती ये केस होती है, केस किया जाता है, क्या किया जाता है कि आपका जो शिक्षा का अधिकार भी जो है वो आपका जो जरूरी है, इसलिए इसको भी दिया जाए। तो आपका मोहिनी जैन वर्सेस में कर्नाटक स्टेट में एक जो होती है वो 1922 में एक मामला आ जाती है कि शिक्षा का अधिकार जो है वो आपका जोड़ा जाए, ये भी आपका जो है वो एक मौलिक अधिकार है और ये भी एक जरूरी चीज है, इसके बिना तो अधूरा है, तो इसको प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के ए में जोड़ा गया है। और ये जो लागू होती है वो आपका होती, ये जो जोड़ा जाता है वो कब जोड़ा जाता है, तो आप कहें कि 86वां संविधान संशोधन 2002 में जोड़ा जाता है। कब जोड़ा जाता है? 2002 में जोड़ा जाता है। और ये जो लागू होती है वो 1 अप्रैल 2010 से लागू हो जाती है, यानी कि 6 से 14 बरस के बच्चों को निःशुल्क यानी कि अनिवार्य शिक्षा जो है वो, दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे नोट में ये लिखा गया है कि आपका जो है वो मई 2014 में आपका जो एनिमल वेलफेयर बोर्ड यानी कि जानवरों को आर्टिकल 21 में शामिल किया गया, इसलिए क्योंकि तमिलनाडु खेल में जो आपका जल्लीकट्टू यानी कि बैलों का जो है वो रेस, बैलों का रेस होता था और उसमें जो जल्लीकट्टू में जानवरों का शोषण होता था, तो जानवरों का शोषण होता था, तो ये तो आपका आ गया प्राण में, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता में, तो इसको भी कहा गया कि इसको जोड़ा जाए, तो इसको जो है वो आपका जोड़ दिया गया आपका नहीं क्या में, तो आपका 21 में आपका जो है वो 21 के ए में जो है वो मई 2014 में इसको एनिमल वेलफेयर बोर्ड ने इसको जो है वो जोड़ दिया। उसके बाद में हमारी आती है कि इसको जो है वो रोका जाए, माने प्रोविजन किया जाए, यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने इसके ऊपर एक्शन लिया, उसके बाद में हो गया। उसके बाद में हमारे आते हैं आर्टिकल 22। आर्टिकल 22 हमारे जो है वो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
20 कार्योत्तर विधि में एक और बात किसी किसी ने पूछ रहा था उस टाइम, मैंने जब Q&A डाला था कि कार्योत्तर विधि में संरक्षण कहने का मतलब क्या हुआ। तो कार्योत्तर विधि में कहने का मतलब मेरा मतलब ये है कि मतलब जब तक कोई व्यक्ति जो है, जब तक कोई व्यक्ति जो है वो मतलब कोई भी व्यक्ति जो है वो आपका तब तक दोषी नहीं माना जाएगा जिस समय वो कार्य किया गया था और वो अपराध की श्रेणी में नहीं आता, तब तक आप उसको जो है वो आप श्रेणी में नहीं डाल सकते। यानी कहने का मतलब कि जब तक कोई व्यक्ति जो है वो वयस्क ना हो जाए, यानी कि 18 साल के एज तक ना हो जाए, तब तक उसको फांसी नहीं दिया जाएगा। जुवेनाइल कोर्ट के द्वारा ये 3 साल का मैक्सिमम सजा होगी। लेकिन उस केस के बाद जो है वो एक अधिनियम बनाई जाती है। मैंने आपको बताया कि कोई भी व्यक्ति अगर आपका जघन्य अपराध करता है, यानी कि रेयर कोई केस करती है, तो उसकी अडल्ट एज 16 ईयर मान ली जाएगी और उसको बाद फिर से जो है वो केस चलाया जाएगा। तब इसके बाद जो एक और मामला आती है कि किसी भी व्यक्ति मतलब कोई भी व्यक्ति जो है वो एग्जाइट तब तक नहीं माना जाएगा जब तक जिस समय उस व्यक्ति ने वह काम किया था वो काम अपराध की श्रेणी में आता था। जैसे कि मैं आपको बताऊं तो एक जो गैंग रेप हुआ था, मेहरौली गैंग रेप, तो उसमें जो है वो लड़का का 17 साल हो रहा था और उसका नाम था विनय पाठक। आपको पता होगा, जैसे कि मैंने आपको बताया था विनय पाठक नाम था, और उसका जो है वो गैंग रेप करता था। उसके बाद जो है वो ये जो अधिनियम बनता है तो उसका जो है उसको फायदा मिल जाती है। और उसके बाद मैंने आपको प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता में आपको मैंने बता ही दिया कि उसको जो है वो आप अपनी मर्जी से शादी कर सकते हैं। तो इसके मामले में आधार कार्ड में कोलकाता गवर्नमेंट ने क्या कर दिया, उसको केस कर दिया था, आपको जो है वो आप सब चीज में आधार कार्ड की जरूरत नहीं है, सब चीज से लिंक करवा रहा था, तो ये तो गलत चीज है। अब उसके बाद आता है आपका 22 आती है, यानी कि आर्टिकल नंबर कितना आती है, तो आपका आर्टिकल नंबर 22 आती है, गिरफ्तारी और निरोध संरक्षण। इसमें क्या होती है 22 में, मतलब किसी भी व्यक्ति को अगर आप कोई भी गिरफ्तार किया जा रहा है, कोई भी गिरफ्तार किया जा रहा है, तो आपका जो है वो पूछने का क्या क्या बनता है उसको से, आप उसको से पूछ सकते हैं, ये आपको उसके protection against arrest and आपका डिक्सेशन। यानी कि कहने का मतलब हमारे पास ये है, कहने का मतलब ये है कि आप जब भी गिरफ्तारी किसी को हो रहा है तो आप उसको से कारण पूछ सकते हैं, अपना मन पसंदी आप जो है वकील रख सकते हैं, और 24 घंटा के अंदर आपका जो है वो मजिस्ट्रेट के सामने जो है वो समक्ष प्रस्तुत करना होगा। लेकिन इसमें एक मामला आती है, जैसे मान लीजिए आपका जो है वो प्रस्तुत करना है, आपका प्रस्तुत करना मान लीजिए केरला ने प्रस्तुत करना, और आपकी जो अरेस्ट होती है वो आपका होती है दिल्ली में, तो तुरंत तो आपका जो है वो वहां पे प्रस्तुत नहीं किया जाएगा। तो उसमें कहा गया कि आपका आने जाने की जो है वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि उसमें जो है आपका यात्री के समय को छोड़कर, यानी कि यात्रा, यानी कि आपका जो है वो आने जाने के समय को छोड़कर जो है वो आपका काउंट किया जाएगा। यानी कि आपको जो है वो केरला ने अगर प्रस्तुत, मान लीजिए अगर केरला में प्रस्तुत करना है उसको, तो आने जाने में तो टाइम लगेगा ही लगेगा, कोई तो उड़ के तो नहीं जाएगा, तो उड़ के नहीं जाएगा तो आने जाने के समय जो है वो आपका नहीं लिया जाएगा। ये बात जो है वो संविधान में लिखी गई है, और ये बात संविधान में लिखी गई है इसलिए ये जो है वो मतलब कि जो पुलिस प्रस्तुत जो करती है वो उसके पहले जो है वो आपका वीडियोग्राफर करती है, ताकि बाद में जो वो कुछ अंड सट नहीं बोल जाए और उसके मामले में हमारे पास जो है वो वीडियो रहे और मैं उसको दिखा करके उसको जो है वो कुछ कर सकता हूँ। तो इस मामले में जो होती है वो ये हो जाती है। उसके बाद में हमारा गिरफ्तारी के मामले में आती है। उसके बाद में हमारा आता है 23 और 24 आती है। कितना आती है? 23 और कितना आती है? 24 आती है। 23 में हमारा कहा गया है कि मान्य के दुर्व्यवहार, यानी कि 23 में कहा गया कि मानव के दुर्व्यवहार और बंधुता मंजूरी का प्रतिनिधित्व, यानी कि इसके अंतर्गत किसी व्यक्ति की खरीद बिक्री नहीं किया जा सकती है और न ही उसे जबरदस्ती मजदूरी करवाई जा सकती है। उसका उल्लंघन करना एक दंडनीय अपराध है। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि शोषण के विरुद्ध अधिकार, यानी कि राइट अगेंस्ट टू एक्सपेक्टेशन, यानी कि आप किसी भी व्यक्ति को आप जो है वो जबरदस्ती काम नहीं करा सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को आप जो है वो बेच नहीं सकते हैं, किसी भी व्यक्ति को आप बेच नहीं सकते हैं, किसी भी महिला या बच्चे या लड़की को बाजार में आप सेल नहीं कर सकते हैं। ये जो है आपका ह्यूमन ट्रैकिंग के मामले में ये जो है वो आपका कहलाया जाएगा। किसी भी व्यक्ति को जबरदस्ती आप काम नहीं करवा सकते हैं। इतनी बात समझ में आ गई आपको जी? आप कहेंगे बिल्कुल। उसके बाद हमारा आता है जो आप इसके मामले में अगर आप पकड़ाया जाएगा तो आपको जो है वो आपका ह्यूमन ट्रैकिंग के मामले में आपको जो है वो दंड अपराध दिया जाएगा। उसके बाद में हमारा जो आती है वो आती है आर्टिकल नंबर 24 आती है। इसमें कहा गया है कि बाल नियोजन पर प्रतिबंध है, यानी कि 14 बरस के कम आयु वाले किसी बच्चे को कारखाने, खाद्यान्नों या अन्य जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जाएगा। यानी कि जोखिम भरे काम जो है वो आप बच्चों से नहीं करवा सकते हैं। बालकों को नियोजन पर रोक है, यानी कि आपका जो है वो prohibition of exposure of children, यानी कि चिल्ड्रेन यानी कि जोखिम भरे काम में आप जो है वो किसी भी बच्चे को नहीं करवा सकते हैं। एज जो दिया गया है वो आपका 14 से कम दिया गया, 14 से कम वाले बच्चों को आप जो है वो कारखानों में काम नहीं करवा सकते हैं, चाहे कुछ भी हो जाए। उसके बाद आती है उसके बाद आती है दोस्त और धर्म आती है, यानी कि आपका जो है वो धर्म की स्वतंत्रता आती है। यानी कि आप धर्म की स्वतंत्रता कहने का मतलब है कि आप कोई भी धर्म मानने के लिए बिल्कुल स्वतंत्र हैं, ऐसा कोई आपसे कोई भी जबरदस्ती नहीं किया जाएगा, कोई भी आपको जो है वो रिलीजन नहीं किया जाएगा। मतलब 2 और 5 आपको जो है वो कोई नहीं किया जाएगा। 2 और 5 में आपका ट्रिक भी हो गया। यानी कि अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी कि 25 में क्या लिखा गया है कि आपका जो अंतः करने की स्वतंत्रता, यानी कि फ्रीडम टू कॉन्शियस, यानी कि धार्मिक कार्यों को प्रबंधन की स्वतंत्रता, यानी कि freedom to manage religion often, यानी कि आप जो कह सकते हैं कि आपका जो है वो कोई भी धर्म को आप मान सकते हैं, ऐसा नहीं आपको ऊपर कोई पर जबरदस्ती नहीं किया जाएगा। यानी कि इसके अंतर्गत ये चीज आती है कि आप जो है वो किसी भी धर्म को मान सकते हैं, उसके रीति रिवाज को मान सकते हैं, धर्म का प्रचार प्रसार भी कर सकते हैं। ऐसा जो है वो आर्टिकल 25 में कहा गया। 26 में कहा गया कि धर्मों कार्यों के प्रबंध की स्वतंत्रता, यानी कि इसका मतलब ये हुआ दोस्त, इसका मतलब ये हुआ कि आप जो है वो किसी भी धर्म को, इसके अंतर्गत जो है वो आप कोई भी धर्म व्यक्ति अपने धर्म के लिए संस्थापना की स्वतंत्रता, कानूनी रूप से धार्मिक संपत्ति का अर्जन, स्वामित्व व स्वप्रशासन करने का अधिकार है। यानी कि इसके अंतर्गत जो है आपका धार्मिक जो है वो किसी भी धर्म को आप स्थापना कर सकते हैं, किसी भी धर्म को आप जो है वो अपना सकते हैं, यानी कि व्यक्ति विशेष को नहीं बल्कि संप्रदायों को दिया जाएगा। यानी कि कोई भी विशेष को नहीं, ऐसा नहीं कि आप जो है वो किसी भी विशेष को दे रहे हैं, नहीं, मतलब कोई विशेष व्यक्ति को नहीं बल्कि गुरुद्वार को दिया गया। जैसे मान लीजिए गुरुद्वार होती है और आपका चर्च होती है, तो इस मामले में दिया गया, किसी भी पर्सनल व्यक्ति को ये नहीं दिया गया। उसके बाद जो हमारी आती है वो आती है 27 आती है। अब 27 में क्या कहा गया? 27 में कहा गया कि धार्मिक करों से मुक्ति, धार्मिक करों से मुक्ति, धार्मिक करों से मुक्ति का मतलब ये होती है कि आप जो है वो राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसा कर देने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है जिसकी आय किसी विशेष धर्म अथवा धार्मिक संप्रदाय की उन्नति या पोषण के लिए व्यय किया जाए। यानी कि जो है वो किसी भी शिक्षा संस्थान, मतलब जैसे कोई भी आपको जो है वो बाध्य करता है, ऐसा होता है ना कि जैसे मान लीजिए आपको ये कहता है ये कहता है आपको कि जो बोल आप जो है वो अगर कोई जबरदस्ती लालच देकर आपको जो है वो लालच देकर जो आपको जो है 25 में कहा गया है, मतलब कि 25 में ऐसा कोई है ना कि जैसे कि आपको जो है वो कोई आपको जबरदस्ती लालच देकर उस लड़की से मान लीजिए 10 लाख रुपए देकर इस्लाम धर्म कबूल कर रहा है, तो ये असंवैधानिक है, यानी कि नॉन कॉन्स्टिट्यूशन है। किसी भी व्यक्ति से कोई कर नहीं लिया जाएगा जिससे उसकी जो है वो इनकम का कोई भी हिस्सा किसी विशेष धर्म के प्रचार प्रसार में लगाया जाएगा। ये बात कहा गया है आपका जो है वो कहा गया है आपका 26 में कहा गया है। 27 में आपको पता है कहा गया है कि धार्मिक करों से मुक्ति, यानी कि इसमें हम ये कह सकते हैं कि आपका जो है वो रिलीजन प्रमोशन, आप रिलीजन प्रमोशन को नहीं दे सकते। जैसे आपको जो है वो कोई धर्म कोई मानने से बाध्य नहीं किया जाएगा, धर्म करों से मुक्ति हो सकते हैं, यानी कि धर्म से आप जो है वो मुक्त हो सकते हैं, ऐसा कहा गया। जैसे आप सुन सकते हैं कि राज्य किसी भी व्यक्ति को ऐसा कर देने के लिए बाध्य नहीं, मतलब जबरदस्ती आपको फोर्स नहीं किया जाएगा कि इस मामले जो आप जो है वो अपने इनकम के जो है वो कोई भी पैसा जो है वो हमारे धर्म में लगाए, ऐसा आपको नहीं है। आपको मन है तो आप दे सकते हैं, और अगर आपको नहीं मन है तो आप नहीं दे सकते हैं। आपके लिए इसके लिए कोई भी जोर जबरदस्ती नहीं किया जाएगा, कोई भी जबरदस्ती आपको जो है वो नहीं माना जाएगा। तो ऐसा ये कहा गया है, 27 में कहा गया। 28 की बात करते हैं तो 28 में कहा गया है सरकारी खर्च से चलाने वाले संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी, यानी कि आपका जो है वो कोई भी चीज, यानी कि शिक्षा संस्थानों की स्वतंत्रता के बारे में, यानी कि इसके अंतर्गत सरकारी खर्च से चलने वाली किसी भी शिक्षण संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। ऐसे शिक्षण संस्थान अपने विद्यार्थियों को किसी धार्मिक अनुष्ठान में भाग लेने के लिए किसी धर्म उपदेश को जबरदस्ती सुनने हेतु बाध्य नहीं कर सकते। मतलब कि कहने का मतलब ये है कि किसी भी शिक्षा संस्थान में जिसे राज्य के द्वारा सरकार के द्वारा पैसा मिलता हो और वहां पर किसी विशेष धर्म की आप जो है वो पढ़ाई नहीं कर सकते हैं, इसका मतलब ये हुआ। उसके बाद में हमारी जो आती है वो आती है हमारा 29 आती है। 29 में यह कहा गया है अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, यानी कि आपका जो है वो protection of institute of minorities, यानी कि 29 में ये कहा गया है आपको जो है साफ साफ ये कहा गया है 29 में कि जो आप अल्पसंख्यक वर्गों के हितों के संरक्षण, यानी कि इसके अंतर्गत कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी भाषा, लिपि, संस्कृति को सुरक्षित रख सकता है और केवल भाषा, जाति, धर्म के आधार पर किसी किसी भी शैक्षणिक संस्थानों में प्रवेश से नहीं रोक सकता। मतलब कि आपको जो है वो जिस प्रवेश में जाना है, आपका जिस प्रवेश में जाना है, जिस भाषा को मानना है, जिस लिपि को मानना है, जिस संस्कृति को मानना है, इसके लिए आपको कोई भी नहीं रोकेगा, कोई भी नहीं रोकेगा। तो आप इसको 29 में याद रख सकते हैं। पहले जो है वो आदमी रिक्वेस्ट करके कुछ करके करता है, रिक्वेस्ट करके मान लीजिए कुछ कहाँ पे रिक्वेस्ट करके जो है वो कुछ इस तरह से, मतलब कि वो आदमी ऐसे मोड़ करके कह रहा, और फिर जब उनको स्वतंत्रता मिल जाती है तो वो कुछ इस तरह से जो है वो आपका खड़ा हो जाती है। तो ये बात आप समझ गए। तो आपका जो है वो 29 में तो ये बात आप समझ गए, भाषा आपको कोई भी नहीं है। अच्छा, उसके बाद हमारे पास है 30 है। अब 30 में क्या है, अल्पसंख्यकों वर्गों को अपने अपने शिक्षा संस्थाओं की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार, यानी कि आप जो है वो शिक्षा संस्थानों की स्थापना आप कर सकते हैं, यानी कि आपके लिए इसके लिए जो आपका है वो पूरी तरह से क्या है, तो आप पूरी तरह से इसके लिए आजाद है। यानी कि कोई भी अल्पसंख्यक वर्ग अपनी पसंद का शैक्षणिक संस्थान चला सकता है और सरकार उसे अनुदान देने में किसी भी तरह का भेदभाव नहीं करेगा। जैसे मदरसा था, संस्कृति विद्यालय था, ये सब जो है वो उसका उदाहरण है। उसके बाद 31 के मामले में मैंने आपको बता ही दिया था कि उसको जो है वो 44वां संविधान संशोधन 1978 के तहत उसको हटा दिया गया। उसके बाद आता है 32 आती है। अब 32 में हमारी जो आती है वो आती है, क्या आती है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आती है। अब इसमें मैं अगर आपको बताऊं कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार जो होती है, यानी कि 32 जो हमारे पास है उसमें जो है वो 5 प्रकार के जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपका रिट जारी करती है। 32 के मामला में अगर मैं बताऊं तो संवैधानिक उपचारों के लिए विधि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने इसको जो है वो हृदय कहा है। इसे मूल अधिकारों का संरक्षण कहा जाता है, क्योंकि अगर आप के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपका 5 गो रिट जारी करता है। कौन कौन 5 गो रिट है दोस्त? आपका है कि बंदी प्रतिचीकरण है, और आपका परमादेश है, प्रतिषेध है, उत्प्रेषण है, और आपका अधिकार आपका जो है वो अधिकार क्या है, आपका अधिकार परीक्षा है, प्रेक्षा है। अब इन सब के बारे में हम लोग जान लेते हैं कि आपका जो है वो ये आखिर है क्या।
अब आखिर है क्या, इसको जानने के लिए आप जो है वो ध्यान से सुनिएगा कि आपका जो बंदी प्रत्यक्षीकरण यानी कि जिसको बोलते हैं हैबिकस कॉर्पस बोलते हैं, यानी कि इसके तहत सुप्रीम कोर्ट जो है आपका 5 प्रकार के रिट जारी करता है। अब किन किन मामला में करता है ये देखते हैं। जब किसी व्यक्ति को यह लगता है कि उसे जो है वो अवैध रूप से जेल में रखा गया है, किसी भी व्यक्ति को जो ऐसा लगता है कि आपका जो है वो अवैध रूप से जेल में रखा जा रहा, तब सुप्रीम कोर्ट हिरासत में लेने वाले अधिकारी को आदेश देता है कि वह जेल में रखे गए व्यक्ति को निश्चित स्थान और निश्चित समय के अंदर उपस्थित करे, अन्यथा हिरासत में लेने वाले प्राधिकारी पर क्या हो जाती है, कार्रवाई हो जाती है। यानी कि कहने का मतलब ये हुआ दोस्त, कहने का मतलब सिंपल सीधा ये हुआ कि आप अगर आपको जो है वो कोई गलत तरीका से प्राधिकारी पकड़ रहा और ऐसे में आपको लगता है गलत है और उसके सामने मजिस्ट्रेट के सामने आपको नहीं किया जा रहा है, तो ऐसे में जो है वो जो आपको पकड़ा है वो जो है वो आपको जो है वो उसको उसके लिए आपका जो है वो हिरासत जो है वो आपका उसके लिए कार्रवाई होगा। इतनी बात आपको समझ में आ गई जी? आप कहेंगे बिल्कुल। चलिए अब हम लोग देखते हैं बंदी प्रत्यक्षीकरण के बाद हमारी जो बंदी प्रत्यक्षीकरण के बाद आती है आपका जो है वो परमादेश आती है। परमादेश में क्या होती है, यानी कि जब कोई सरकारी अधिकारी अपने सार्वजनिक कर्तव्य यानी कि पब्लिक ड्यूटी का निर्वाह नहीं करता, तब सुप्रीम कोर्ट उस पर रिट जारी कर सकता और उसे अपने कर्तव्य का पालन करने का आदेश जारी करता है, अन्यथा उस पर सख्त कार्रवाई करता। जैसे मान लीजिए आप स्टेशन पे जाते हैं और दो काउंटर लगा हुआ है, मान लीजिए दो काउंटर लगा हुआ और एक काउंटर पर जो है वो आपका टिकट कर रहा है और काफी ज्यादा भीड़ है और दूसरी काउंटर पर कम भीड़ है, और उस पर जब आप जाते हैं तो वो जो काउंटर वाला कहता है कि मेरा जो है वो सर्वर डाउन है। ऐसे में क्या करते हैं आप जो वहां से चले आते हैं और दूसरा काउंटर पर जो चल रहा है तो सर्वर डाउन तो दोनों के लिए होगा ना, क्योंकि रेलवे डिपार्टमेंट की तरफ से अलग अलग तो आपको नहीं प्रोवाइड किया जाएगा। तो ऐसे में आप जो है वो उसका चेकिंग करते हैं और अंदर जाकर के मतलब किसी तरह से ये देख लेते हैं कि आप वो काटने के लिए मतलब छुट्टी के लिए वो जो है वो ताश पत्ती खेल रहा। तो ऐसे में जो आपका सुप्रीम कोर्ट जो है वो आपका जो है वो परमादेश, परमादेश को इंग्लिश में हम लोग कहते हैं मेंडोमस, वो जो है वो आपका जारी करता है। तो ऐसे में उसको आप पकड़ लीजिएगा और उसको जो है वो दंडनीय मिल जाएगा। उसके बाद हमारे पास है प्रतिषेध। प्रतिषेध को हम लोग बोलते हैं प्रोहिबिशन बोलते हैं। इसमें होती है कि यदि आदेश सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय द्वारा निम्न न्यायालय को जारी किया जाता है और आदेश दिया जाता है कि इस मामले में अपने या कार्रवाई न करें क्योंकि यह मामला उसके अधिकार क्षेत्र के बाहर है, तब आपको जो है वो अधिकार नहीं किया जाता है। उसके बाद हमारा जो आता है वो आता है आपका उत्प्रेषण आता है, यानी कि इंग्लिश में कहते हैं क्यू वारंटो कहते हैं। आपका इसके अंतर्गत जो है, इसके अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय जहां पर मुकदमा चल रहा है उसे वरिष्ठ न्यायालय यानी कि उसे आदेश दे सकता है कि मुकदमे को तुरंत जो है वो निलंबित किया जाए, वरिष्ठ न्यायालय के पास भेजा जाए। इसके अंतर्गत मुकदमा जो है वो बहुत ज्यादा मतलब इसके अंतर्गत अधीनस्थ न्यायालय जहां पर मुकदमा चल रहा है उसे वरिष्ठ न्यायालय उसे आदेश देता है कि मुकदमे को तुरंत लंबित करके वरिष्ठ न्यायालय के पास भेजा जाए। तो ये इतना बात समझ में आ गई। उसके बाद लास्ट जो आपको आती है वो आती है अधिकार परीक्षा, यानी कि अधिकार परीक्षा का मतलब होती है आपका क्यू वारंटो होती है, प्रतिषेध उत्प्रेक्षक हो जाती है, यानी कि सर्टियोरेटी कहते हैं। तो आपका अधिकार परीक्षा का मतलब होती है यह रिट तब जारी किया जाता है जब कोई व्यक्ति गैर कानूनी तरीके से कोई सरकारी पद हासिल कर लेता है, यानी गैर मतलब होती है हमारे जो है वो गलत तरीके से कोई सरकारी जॉब निकल जाती है और बाद में चेक करने के बाद वो गलत पाई जाती है, तो ऐसे में जो है वो उसको जो है वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से वो रिट जारी होती है और वो इंसान पकड़े जाते हैं और फिर वो उसका जो है वो खटिया खड़ी हो जाती है। अब जो आती है दोस्त हमारे पास जो आती है सबसे इम्पोर्टेंट चीज जिसके लिए हम जो है वो बेखबरी से इंतजार कर रहे हैं, यानी कि अब जो आती है वो आपका आती है क्वेश्चन आती है। क्वेश्चन काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्त, आप इसको बिल्कुल हल्के में मत लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन हम लोग लगाते हैं, क्वेश्चन जो हमारे पास है वो कितना बनता है कि नहीं बनता। क्वेश्चन नहीं बनेगा तो हमको पढ़ने से कोई भी फायदा नहीं होगा, और नहीं होगा तो आप समझ ही सकते हैं कि कोई भी फायदा नहीं होगा तो हम लोग पढ़ते किस लिए। क्वेश्चन आखिर बन ही नहीं रहा है तो हम लोग क्यों पढ़ते हैं, नहीं पढ़ना चाहिए था क्या? अगर क्वेश्चन बनता है तब तो ठीक है, और नहीं बनता है तो हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जो है वो आपका खराब सिचुएशन हो जाएगा। तो पढ़ने का कोई भी मतलब नहीं हो जाएगा जब क्वेश्चन नहीं बनेगा। तो हम लोग चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। आपका जो है वो पहला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि भारत के संविधान का भाग 3, भारत के संविधान का जो है वो आपका भारत के संविधान का जो है वो भारत के संविधान का भाग 3 संबंधित है। तो भारत के संविधान का भाग 3 किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे वो जो संबंधित है आपका मूल अधिकार से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे वो जो है वो आपका मूल अधिकार से संबंधित है। इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं फिर चलिए आप जो है वो ठीक है।
उसके बाद में अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, भारत के नागरिकों को मौलिक अधिकारों का वर्णन है। तो भारत के नागरिकों को मौलिक अधिकार का जो वर्णन है वो आपका है 12 से 35 में है। ठीक है जी। चलिए अब हम लोग देखते हैं, भारत ये तो हो गया। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार मूल अधिकार का हिस्सा है। चौथे संविधान नहीं, मूल अधिकार का हिस्सा है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं, भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों का भारतीय नागरिकों को प्रदान किए गए मूल अधिकारों का निलंबित नहीं हो सकता, निलंबित किया जा सकता। तो आपका हो जाएगा राइट आंसर निलंबित किया जा सकता। अगला नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षण कौन करता है? तो भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षण कौन करता है? तो कौन करता है? आपका संसद करता है, राष्ट्रपति करता है, न्यायपालिका करता है, यानी कि जुडिशियरी करता है। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो है वो आपका सी करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं तो आपका हो जाएगा जाकर के भारतीय संविधान में अस्पृश्यता का उन्मूलन यानी कि अनटचेबिलिटी संबंधी के मामले में जो आपका कौन है? तो आपका है कि ऑप्शन नंबर सी है, यानी कि अनुच्छेद 17 में ऐसा बात कहा गया अनटचेबिलिटी के मामले में। उसके बाद में साथ है कि मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों को शोषण से संबंधित है? तो आपका बच्चों से शोषण से संबंधित आपका जो है वो आपका कौन है? तो आपका है कि option number C article number 24 है। फिर आपका कारखानों अथवा खानों में कोई व्यक्ति नियुक्त नहीं किया जा सकता है, जब तक आयु कम से कम उसका जो है वो आपका 14 साल नहीं हो जाए। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, 9वां नंबर क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 का संबंध जो है वो आपका किससे है? तो आपका समानता का अधिकार है, संपत्ति का अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है, अल्पसंख्यकों का अधिकार है। तो 25 मैंने आपको बताया था दोस्त कि आर्टिकल नंबर आपका जो है वो 25 समानता का अधिकार है, समानता का अधिकार है, संपत्ति के अधिकार है, और आपका जो है वो आपका किसका अधिकार है? 25 आर्टिकल कितना का? तो 25 का आर्टिकल जो आपका है वो आपका अल्पसंख्यकों का अधिकार है, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार है। तो आप कहें कि वो जो 25 जो है वो आपका मैंने आपको बताया था कि अंतःकरण की स्वतंत्रता, यानी कि आपका जो है वो समानता का अधिकार है, संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अल्पसंख्यकों का अधिकार है। तो कौन आप इसका राइट उत्तर हो जाएगा दोस्त? आप कहेंगे कि इसका राइट उत्तर आपको जो है वो हो जाएगा, इसका राइट उत्तर कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे इसका राइट उत्तर जो हो जाएगा, वो आपका हो जाएगा जाकर के कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे कि राइट उत्तर आपका जो हो जाएगा वो आपका धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो जाएगा। ठीक है जी, आप कहेंगे बिल्कुल। अगला नंबर हमारे पास 10 नंबर के निम्नलिखित मौलिक अधिकार में से किसको BR Ambedkar ने संविधान, यहाँ टिक मारे थे नहीं, यहाँ पे आपका हो जाएगा राइट उत्तर हो जाएगा जाकर के राइट उत्तर आपका हो जाएगा जाकर के धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार हो जाएगा। चलिए उसके बाद हमारा है निम्नलिखित मौलिक अधिकार में से BR Ambedkar ने संविधान की आत्मा की संज्ञा दी गई है। तो आपका दी गई है संविधान की आत्मा दी गई है आपका संवैधानिक उपचारों का अधिकार को जो है वो आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने सोल कहा। निम्न में से कौन सा मूल अधिकार में नहीं आता? तो निम्नलिखित में से कौन सा मूल अधिकार में नहीं आता? तो आपका है वो संपत्ति का अधिकार जो है वो नहीं आता। उसके बाद जो हमारा है वो आपका है निम्न में से कौन सा अधिकार मूल अधिकार में नहीं आता? ये तो मैंने आपको बता दिया। संपत्ति के मौलिक अधिकार को खत्म किया गया, तो संपत्ति के मौलिक अधिकार को खत्म किया गया 44वां संविधान संशोधन 1978 के तहत जो है वो आपका 31 और आपका 19 के 1 के F को जो है वो राइट टू प्रॉपर्टी से हटा करके लीगल राइट बनाया गया। संपत्ति का अधिकार एक, संपत्ति का अधिकार एक जो है वो आपका वैधानिक अधिकार है, यानी कि लीगल राइट है, यानी कि आपका जो है वो ऑप्शन नंबर सी आपका जो है वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद में समानता का अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद किसके अंतर्गत आता है? तो किसके अंतर्गत आता है आपका 14, 15, 16, यानी कि 3, 14, 15, 16 आती है। क्या आती है? 14, 15, 16, यानी कि आपका 2, 3, 4 आती है, 2, 3, 4 आती है, यानी कि आपका जो है वो ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। चलिए उसके बाद में निम्न में से कौन सा मूल अधिकार नहीं है? तो निम्न में से कौन मूल अधिकार नहीं है? तो आपका संपत्ति का अधिकार आपका लीगल राइट बन गया, मूल अधिकार आप नहीं है। अगला नंबर है कि मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सा सक्षम है? तो मौलिक अधिकार में जो हाँ ये क्वेश्चन है, तो आपका हो जाएगा इसका क्या आंसर हो जाएगा? तो आप कहेंगे कि मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सा सक्षम है? तो आप कहेंगे वो जो आपका है वो आपका हो जाएगा जाकर के संसद हो जाएगा। चलिए अगला नंबर हमारे क्वेश्चन है कि भारत के संविधान का भाग, मैंने अभी आपको बताया, आप आंसर करके प्लीज बताइए इसका जो है वो आंसर कौन होगा। इसका आंसर जो है वो आपका कौन होगा, जल्दी से प्लीज कमेंट करके बताइए मुझे कि इसका जो है वो आंसर कौन होगा। इसका आंसर की अगर हम बात करते हैं तो इसका आंसर जो होगा आपका, इसका आंसर जो होगा दोस्त वो इसका आंसर होगा जाकर के आपका कितना होगा? तो आप कहें कि भारत के संविधान का भाग 3 संबंधित है, तो किससे संबंधित है? आप कहें कि वो जो है संबंधित है मूल अधिकार से संबंधित है। भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार, भारत के संविधान संविधान में आपका जो है वो मौलिक अधिकार जो है वो आपका जो है वो एक मूल संविधान का जो है वो क्या है, तो मूल संविधान का जो है वो आपका हिस्सा है। निम्न में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने की शक्ति दी गई है? तो निम्नलिखित में से किसको संविधान द्वारा मौलिक अधिकारों को लागू करने का अधिकार दिया गया है? तो आपका दिया गया है सर्वोच्च न्यायालय और आपका जो है वो उच्च न्यायालय को। उसके बाद में भारतीय संविधान में कितने प्रकार के मौलिक अधिकार का उल्लेख है? तो कितने प्रकार के है? तो आप कहेंगे कि वो जो है वो आपका 6 प्रकार की है। फिर देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है। तो निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो मैंने आपको बताया था, इसके पहले भी क्वेश्चन आया था, आपका संपत्ति का अधिकार नहीं है। भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त निम्न में से कौन सा अधिकार गैर नागरिकों को भी उपलब्ध है? तो गैर जो है वो गैर को भी आपका उपलब्ध है। तो आपका कौन हो जाएगा इसका राइट उत्तर? तो आपका राइट उत्तर हो जाएगा जाकर के अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, ये सबको नहीं मिलता। देश के किसी भाग में घूमने एवं बसने का अधिकार, ये सबको नहीं मिलता। संपत्ति को अर्जित करने का अधिकार ये भी नहीं मिलता। संवैधानिक निवारण का संरक्षण, ये जो है वो सबको मिलता है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो है वो डी हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन है, व्यक्ति स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रीट को जारी कर सकता? तो व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय निम्नलिखित में से किस रीट को जारी कर सकता? तो किस रेट को जारी कर सकता है दोस्त? आपको पता होगा कि किस रेट को जारी कर सकता है। वो मैंने आपको बताया था कि बंदी प्रत्यक्षीकरण के तहत जो है वो आपका किसी पर्सनल व्यक्ति पर अगर कुछ होती है तो आपका जो है वो उसके लिए रिट जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट में। उसके बाद में आपका सूची 1 को सूची 2 से मिलाइए। आपका उपाधियों का अंत जो है आपका किसमें है? तो आप कहेंगे उपाधियों का जो आपका जो है वो अंत है वो आपका कौन है? तो उपाधियों का अंत जो है वो आपका हो जाएगा जाकर के आपका अनुच्छेद जो है वो आपका 18 मैंने आपको बताया था कि जो है वो आपका उपाधियों का जो अंत है वो आपका जो है वो आपका इसमें है। धार्मिक मामलों के प्रबंध का स्वतंत्रता, यानी कि धार्मिक मामलों का प्रबंध का स्वतंत्रता जो है वो आपका अनुच्छेद जो है वो आपका 26 में है। अल्पसंख्यकों की भाषा का संरक्षण, यानी कि आपका जो है वो अल्पसंख्यकों का संरक्षण ये जो कितना में ये हम लोगों ने अभी पढ़ा था, ये जो है आपका 29 में है। और आपका जो है वो शिक्षा का अधिकार, यानी कि शिक्षा का अधिकार जो है वो आपका हो जाएगा जाकर के, शिक्षा का अधिकार जो है वो आपका हो जाएगा जाकर के यहाँ हो जाएगा।
अनुच्छेद 21 के ए में हो जाएगा। यानी कि ऐसा ऑप्शन किसमें है, तो आप कहें कि ए के आपका जो हो जाएगा वो 3 हो जाएगा, ए के आपका जो हो जाएगा 3 हो जाएगा, और आपका जो है वो बी का हो जाएगा 3 हो जाएगा, बी का हो जाएगा जाकर के ऑप्शन नंबर आपका जो है वो आपका 4 करेक्ट उत्तर हो जाएगा। चलिए उसके बाद में आपका निम्नलिखित में से किसके द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार का लोप किया गया? तो आप कहेंगे कि वो किया गया 44वां संविधान संशोधन अधिनियम, या यहाँ पे आपका जो है वो आपका सी खत्म हो जाए। मौलिक अधिकार का संरक्षण, मौलिक अधिकार का संरक्षण किसको कहा जाता है? ये तो आपको पता होगा कि मौलिक अधिकार का जो संरक्षण किया जाता है वो आपका किसके द्वारा किया जाता है। तो आप कहें कि मौलिक अधिकार का जो संरक्षण कहा जाता है वो आपका किसको कहा जाता है? तो आप कहें कि वो किया जाता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, पहले भी क्वेश्चन आया था, न्यायपालिका को कहा था। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का उच्चतम न्यायालय नागरिकों के मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए विभिन्न रिट जारी करने के अधिकार करता है? तो वो आपका करता है आर्टिकल जो कौन करता है? तो आप कहेंगे वो जो करता है वो आर्टिकल 32 करता है। और आपका 326 भी रिट जारी करता है, लेकिन इसके बाद जो हम लोग बाद में जानेंगे कि वो जो है वो कैसे करेगा। फिलहाल के लिए हम लोग इतना जानते हैं कि भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक, भारत में रहने वाला आपका जो है वो आपका ब्रिटिश नागरिक, भारत में रहने वाला आपका जो है वो ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता, दावा नहीं कर सकता। क्या नहीं दावा कर सकता? आपका जो है वो व्यापार और व्यवसाय का स्वतंत्रता का अधिकार। हाँ, बाहर से रहने वाले व्यक्ति जो है भारत में आपका जो है वो व्यापार और आपका व्यवसाय की स्वतंत्रता नहीं कर सकता। तो ऑप्शन नंबर आपका जो है वो आपका वी ए जो है वो आपका करेक्ट हो जाएगा। 6 बरस की आयु से 6 बरस की आयु या 14 बरस की आयु के बीच के सभी बच्चों को शिक्षा का अधिकार आपका जो है राज्य के नीति निर्देशक तो मूल अधिकार कौन हो जाएगा आपका 13 का, आप कहेंगे 13 का आपका हो जाएगा जाकर के we number, यानी कि मूल अधिकार। अभी अभी तुरंत हम लोगों ने पढ़ के आया ही था कि आपका जो है वो आपका मूल अधिकार जो है आपका आर्टिकल जो है वो आपका आर्टिकल क्या 6 बरस से 14 बरस के बच्चों को जो है आपको कोई भी कारखाना में काम करने के लिए या तो फिर कमाने के लिए कोई भी इजाजत नहीं देती है। उसके बाद जो हमारी आती है किसी अपराध के अभिव्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध गवाह करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान किया गया? तो आपको पता होगा कि ये मैंने आपको ये मैंने आपको पहले ही बताया था कि ये जो है वो आपका अनुच्छेद 20 के 3 है, 20 के 3 है, जिसमें कि आप स्वयं के खिलाफ जो है वो आपका गवाही नहीं दे सकते। उसके बाद में आपका भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 में प्रयुक्त हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता है? तो हिंदू शब्द किसे सम्मिलित नहीं करता है? बौद्धों को, जैनों को, सिखों को, तो इन सबको करता है आपका, पारसियों को नहीं करता, यानी कि पारसियों जो है वो आपका इस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस एक प्रालेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम रक्षक माना जाता है? तो निम्नलिखित में से किस एक प्रालेख को किसी व्यक्ति की स्वतंत्रता का महानतम संरक्षक माना जाता है? तो कौन माना जाता है? आपका 16 का राइट आंसर कितना हो जाएगा? आप कहेंगे उसका राइट आंसर हो जाएगा बंदी प्रत्यक्षीकरण, यानी कि व्यक्तिगत रूप से ये होती है, तो आपका व्यक्तिगत रूप से आपका होती है, व्यक्ति संरक्षण होती है। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? ये पढ़ना आपको, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि अधिकार नागरिकों के विरुद्ध राज्य के दाव, अधिकार के विशेषाधिकार है जो आपका किसी राज्य के संविधान में समाविष्ट है। अधिकार राज्य के विरुद्ध नागरिक, हाँ ये मेरे ख्याल से सही है लगता है। तीन नंबर आपका जो है वो आपका सही है कि अधिकार राज्य के विरुद्ध आपका जो है वो नागरिकों का दावा जो है वो आपका कर सकते हैं। ये तो अगर का वो खुल्लम खुल्ले कहे ना। फिर आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के निम्नलिखित में से किस अधिकार को डॉक्टर BR Ambedkar द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया? तो वो आपका किया गया है संपत्ति के अधिकार, धर्म के स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार और आपका जो है वो संवैधानिक उपचार का अधिकार। किसको कहा है? तो आपको पता होना चाहिए कि ये जो कहा है वो आपका संवैधानिक उपचार का अधिकार, यानी कि आपका जो है वो आपका ऑप्शन नंबर आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के डी हो जाएगा। आप सुमेलित इसको करना है। मौलिक अधिकार, तो मौलिक अधिकार आपको पता है कि मौलिक अधिकार किससे होगा? तो यहाँ पे आप मामला एक देख लीजिए, बहुत ही ज्यादा फेमस मामला है कि आपका जो है वो आपका संविधान संशोधन अधिनियम 2022वां संविधान संशोधन को मौलिक कर्तव्य को जोड़ा गया था। वो आपका जो है वो मौलिक क्या जोड़ा गया था आपका कि वो जोड़ा गया है वो आपका संविधान का 42वां संविधान संशोधन जोड़ा गया था। उसके बाद में आपका जोड़ा गया है संसद मौलिक अधिकारों में संशोधन कर सकती है, ये जो है वो मामला आती है भारतीय नंद केशवा के द्वारा आती है, बी के 4 होगा। तो बी के 4 हम लोग देख लेते हैं, बी के आपका जो है वो आपका 4 हो जाएगा, बी के 4 हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो है वो 1 करेक्ट उत्तर हो जाएगा। वैसे हम लोग ज्ञान के देखते हैं तो आपका पूरा मिला लेते हैं। संसद मौलिक अधिकार ये हो गया। फिर आपका जो है वो आपका मूल अधिकारों का सिद्धांत, मूल अधिकारों का सिद्धांत आपका जो है मूल अधिकारों का सिद्धांत यानी कि सी के 1, यानी कि आपका जो मिनर्वा मिल केस के तहत जो आपका ये आ जाती है, कौन आ जाती है, ये आ जाती है। उसके बाद हम लोग देखते हैं अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त नहीं सीमित नहीं किया जा सकता है। तो आप कहें कि वो जो उसका जो राइट उत्तर हो जाएगा, मतलब कि निम्न में से कौन सा एक अधिकार राष्ट्रीय आपातकाल तक में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता था। तो वो आप कहें कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार, व्यक्तिगत स्वतंत्रता तथा जीवन का अधिकार जो है आपको आपका राष्ट्रीय आपातकाल के समय आपका समाप्त नहीं किया जाएगा, यानी कि राइट आंसर आपका हो जाएगा जाकर के ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत सिखों द्वारा कृपाण धारण करना धार्मिक स्वतंत्रता का अंग माना गया है? तो आपका माना गया है, कौन माना गया है? तो आपका एक वो जो माना गया है वो आपका माना गया है 25 माना गया है। कौन माना गया है? 25 माना गया है। मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण के संबंध में है? तो बच्चों के शोषण के संबंध में मैंने आपको पहले ही बताया था कि बच्चों के शोषण के संबंध में आपका जो है वो आपका 24 है, 24 में आपका जो है वो बच्चों का शोषण किया जाता है। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा आपका हो जाएगा जाकर के 24 हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, भारत में सर्वोच्च न्यायालय, भारत में सर्वोच्च न्यायालय संविधान की मूल संरचना सिद्धांत यानी कि बुनियादी ढांचा सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किस मुकदमे में किया था? तो भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने भारत के आपका जो है वो भारत भारत का आपका जो है भारत के सर्वोच्च न्यायालय में संविधान की मूल संरचना सिद्धांत प्रतिपादन निम्नलिखित में से किस मुकदमे में किया गया है? तो आप कहेंगे कि वो जो एक मामला था केशवानंद भारतीय केस के तहत जो है वो आपका जो है वो ये मामला माने कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान की मूल संरचना सिद्धांत प्रतिपादन की निम्नलिखित में से किस मुकदमे में किया था? तो आपका केशवानंद भारतीय केस के तहत। निम्नलिखित युगों में से कौन सा जो है वो आपका सुमेलित नहीं है? ये काफी ज्यादा अच्छा है, कौन सा सुमेलित नहीं है? तो सुमेलित वाला हम लोगों ने बहुत बना लिया था, कितना लगभग लगभग बहुत। आप जो बनाते हैं वो सुमेलित वाला बनाते हैं कि हमारा जो है वो सुमेलित कितना हो जाएगा। तो मानव कौन है सुमेलित वाला? ये रहा 24। मानव एवं दुर्व्यवहार बतासक्रम प्रतिनिधित्व और आपका अल्पसंख्यकों वर्गों के हित का संरक्षण, ये तो ठीक है। फिर आपका जो है वो आपका हो जाएगा के संवैधानिक उपचारों का अधिकारी भी ठीक है, और शिक्षा संस्थाओं के स्थापना तथा प्रशासन ये भी ठीक है। शिक्षा संस्थानों का आपका 31 में क्या है? 31 में तो आपका जो है वो हटा ही दिया गया, यानी कि आपका जो है सुमेलित नहीं है, आपका ये नहीं है सुमेलित। मौलिक अधिकार क्या है? मौलिक अधिकार जो आपका है वो क्या है? तो आपका है कि वाद योग है। तो आपका कौन है? तो आपका है कि वो जो है वो आपका है वाद योग है, यानी कि आपका जो है वो ऑप्शन नंबर आपका जो है वो आपका ए है। अगला नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपने मनपसंद शिक्षण संस्थाओं को स्थापित एवं संचालित करने के लिए अधिकार की संरचना प्रदान करता है? तो आपका कौन करता है? तो आपका 26 का करेक्ट उत्तर आपका जो हो जाएगा वो आपका कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे वो जो करता है वो आपका 30 करता है, ना ही 29 करता है, और ना ही आपका जो है 26 करता है, और नहीं जो आपका है वो 19 करता है। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। निम्नलिखित कथनों पर आपका विचार करने के लिए बोल रहा है, तो इसमें जो आपका हो जाएगा वो सही 27 का हमारा जो है वो कौन सा हो जाएगा? तो आपका इसमें से सुमेलित जो नहीं है वो आपका जो नहीं है कि अनुच्छेद 300 के 1 संपत्ति के अधिकार के संबंध में जो ठीक है, संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है, किंतु यह मूल अधिकार नहीं है, ये भी बात सही है। भारत के संविधान में अनुच्छेद 300 के 1 300 के का उस समय केंद्र के कांग्रेस सरकार द्वारा 44वां संविधान संशोधन के अंतः स्थापित किया गया, अंतः स्थापित किया गया। ये मेरे ख्याल से जो है वो आपका गलत हो जाएगा, तो ये आपका जो है वो गलत हो जाएगा। तो गलत गलत उपयुक्त में से कौन सा सही है? तो आपका कौन सा सही है? तो आपका जो है वो आपका इसमें जो आपका सही है सिर्फ और सिर्फ आपका जो है वो आपका है, इसमें जो आपका है वो सिर्फ और सिर्फ सही आपका है जाकर के संपत्ति का अधिकार एक विधिक अधिकार है। उस समय केंद्र में कांग्रेस सरकार द्वारा 44वां संविधान संशोधन अधिनियम स्थापित किया गया। तो आपका हो जाएगा राइट उत्तर हो जाएगा आपका जो है वो ऑप्शन नंबर 2 हो जाएगा। चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, धर्म आदि के आधार पर विभेद का प्रतिवेश 15 एक मूल अधिकार जिसे इसके आधार वर्गीकृत किया जा सके। तो आपका 28 का कौन सा राइट उत्तर आपका हो जाएगा जाकर के 28 का राइट उत्तर हो जाएगा जाकर के आपका जो है वो आपका हो जाएगा जाकर के स्वतंत्रता समता का अधिकार, यानी कि धर्म की स्वतंत्रता तो 28 में आएगा ही नहीं। और आपका शोषण के विरुद्ध अधिकार तो है नहीं, संस्कृति और शैक्षणिक अधिकार आपका समानता का अधिकार, तो समानता का अधिकार जो आपका है वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर है, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार 5 अनुच्छेदों द्वारा प्रदान किया गया है। तो 5 अनुच्छेदों द्वारा प्राप्त किया जाने वाला आपका जो है वो 14 से 17 तक है। कितना है? 14 से 17 तक है। तो आपका राइट उत्तर कौन हो जाएगा? तो आपका राइट उत्तर हो जाएगा आपका जाकर के 14 से 18 तक है। उसके बाद में 30 की अगर हम लोग बात करते हैं तो आपका भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से भारतीय संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन विभिन्न वर्ग में आता है? तो कौन आता है? 14, 15, 16, 7, 16, 16 के बाद आपका जो 19 नहीं आता, 19 जो हो जाता है वो आपका हो जाता है स्वतंत्रता का अधिकार, लेकिन ये जो दिया हुआ है वो आपका समानता का अधिकार दिया हुआ है, यानी कि ऑप्शन नंबर आपका जो है वो आपका डी सही हो जाएगा। चलिए अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि निजता के अधिकार को निजता के अधिकार निजता के अधिकार को जीवन निजता के अधिकार को निजता के अधिकार को जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्भूम अंतर्भूत भाग के रूप में संरक्षित किया जाता है। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किसके दुर्घटना कथन सही एवं समुचित ढंग से आर्थिक है? तो आपका कौन हो जाएगा? तो आप कहें कि 31 का जो राइट उत्तर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के, आपका हो जाएगा जाकर के 21 के 3 में गारंटी ये बात कही गई है कि आपका जो निजता का अधिकार को जीवन एवं व्यक्तिगत स्वतंत्रता के रूप में आधारभूत आएगा। उसके बाद में हमारा पास है 32, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अपनी पसंद के व्यक्ति को विवाह करने के लिए किसी भी व्यक्ति को जो है वो आपका जो है वो अधिकार संरक्षण देता है? तो आपका कौन सा देता है जी? आपका वो जो देता है वो आपका किसी भी वो देता है आपका अनुच्छेद 21 देता है। कौन देता है? तो आप कहें कि वो देता है वो आपका अनुच्छेद 21 देता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा अस्पृश्यता का उन्मूलन किया जाता है? तो आप कहेंगे वो जो किया जाता है वो आपका 17 किया जाता है। उसके बाद में भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण है? तो आपका हो जाएगा जाकर के 34, यानी कि 34 का आपका हो जाएगा जाकर के अनुच्छेद 21 हो जाएगा, यानी अनुच्छेद 21 है। भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? तो आपका हो जाएगा जाकर के 21 हो जाएगा, 21 हो जाएगा। धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान के अंतर्गत सम्मिलित है। तो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार प्रावधान के अंदर सम्मिलित है। तो प्रावधान के अंदर सम्मिलित है तो आपका किस मामले में सम्मिलित है? तो आप कहेंगे वो जो आपका जो है वो सम्मिलित है किस मामले में? तो आप कहेंगे कि वो जो आपका सम्मिलित है वो आपका धर्म प्रचार करने में ये तो स्वतंत्रता है। सिखों को कृपाण धारण करने में रखने का अधिकार है। राज्यों को समाज सुधारक विधि निर्माण का अधिकार है। धार्मिक निकायों को लोगों का धर्म परिवार नहीं, ये तो गलत है। तो आपका हो जाएगा जाकर के 1 2 3, यानी कि आपका जो है वो आपका ऑप्शन नंबर ए जो है वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर है भारत के संविधान के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद कारखानों में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध करता है? तो वो जो है आपका जो है वो अनुच्छेद जो है वो आपका कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे कि वो जो आपका अनुच्छेद हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर मैंने क्या आपको बताया था कि ये जो आपका हो जाएगा जाकर के ये हो जाएगा आपका 24। अगला नंबर क्वेश्चन है, कहता है कि भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता देता है? तो प्रेस की स्वतंत्रता जो आपका देता है, प्रेस की स्वतंत्रता जो देता है वो आपका कौन देता है? तो आप कहेंगे वो जो देता है स्वतंत्रता के मामले में वो तो देता है उन्हीं से देता है।
भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के मूल अधिकार का प्रावधान है? तो किसका प्रावधान है? तो वो जो आपका प्रावधान है वो आपका हो जाएगा जाकर के 19 के 19 हो जाएगा। कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे वो जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के 19 हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन कहता है कि भारतीय संविधान में जैसा निहित है निम्न में से कौन सा समान है, समान के मौलिक अधिकार में सम्मिलित नहीं है? तो कौन सा में सम्मिलित आपका जो है वो नहीं है? तो आप कहेंगे वो जो सम्मिलित है वो आपका आर्थिक समानता के मामला में नहीं है। तो कौन है? आर्थिक समानता के लिए जो आर्थिक समानता के लिए जो है, आर्थिक समानता के लिए जो मौलिक अधिकार जो आपका नहीं है। उसके बाद में भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध, भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध, भारत के संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार द्वारा निम्नलिखित में से कौन से परिकल्पित है? तो कौन सा परिकल्पित है आपका जो है वो आपका तो 40 का आपका करेक्ट उत्तर <clears throat> कौन होगा? तो आप कहेंगे 40 का जो करेक्ट उत्तर होगा, 40 का जो आपका जो 40 ना, तो 40 का जो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के कौन हो जाएगा जी? तो आप कहें कि मानव देह का व्यापार और बंधुता मजदूरी का निषेध, अस्पृश्यता का उन्मूलन, अल्पसंख्यकों के लिए आपका जो है वो अल्पसंख्यकों के लिए आपका जो हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा कारखानों और दवाओं के, इसमें तो होगा ही नहीं, सिर्फ और 1 और 4 होगा। कारखानों और उत्पादों में बच्चों के नियोजन का निषेध, यानी 1 और आपका जो है वो 4, यानी कि आपका जो है वो आपका सी ऑप्शन आपका जो है वो आपका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। अगला नंबर क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय की व्यवस्था अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा को फहराना के तहत हर नागरिक का मौलिक अधिकार है। तो कौन है जी मौलिक अधिकार? तो आप कहेंगे मौलिक अधिकार जो है वो आपका हो जाएगा जाकर के बी हो जाएगा। कौन हो जाएगा? तो आप कहेंगे कि वो जो हो जाएगा वो बी हो जाएगा। संविधान का अनुच्छेद 19(1 जो है वो उच्च न्यायालय की व्यवस्था के अनुसार निजी भवनों के ऊपर राष्ट्रीय झंडा को फहराना के तहत हर नागरिकों का मौलिक अधिकार है। अगला नंबर क्वेश्चन है, उच्चतम न्यायालय के किस मामले के निर्णय के कारण संविधान के अनुच्छेद 21 के कार्य क्षेत्र का विस्तार कर शिक्षा के अधिकार को उनमें शामिल किया गया है? तो आपका किया गया है कौन है उसका राइट उत्तर हो जाएगा। तो आप कहें कि वो जो किया गया है उन्नी कृष्ण बनाम आंध्र प्रदेश। तो आपका राइट उत्तर हो जाएगा जाकर के ऑप्शन नंबर आपका ए हो जाएगा। चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि मौलिक अधिकार यानी कि कभी भी निलंबित नहीं किया जा सकता है, आपका प्रधानमंत्री के द्वारा निलंबित किया जा सकता है और आपका राष्ट्रपति की इच्छा के अनुसार नहीं कि आपातकालीन स्थिति के मामले में ये जो है वो आपका हो जाएगा। चलिए अगला नंबर हमारे पास क्वेश्चन है, कहता है कि भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद के अंतर्गत नागरिकों को मौलिक अधिकार प्रदान किया गया? तो किस अनुच्छेद के तहत मौलिक अधिकार प्राप्त किया गया? तो आप कहेंगे वो जो किया गया वो आपका 12 से 35 में किया गया। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक प्रावधान को संघीय संसद राज्य विधान पालिका द्वारा बनाए गए नियमों कानूनों को प्राथमिकता प्रदान करता है? तो आपका वो करता है जाकर के कौन करता है? तो आप कहें कितना नंबर है? तो आप कहें कि वो जो है वो आपका 45 है। तो 45 आपका जो है वो अनुच्छेद जो आपका है वो आपका जो है वो अनुच्छेद 13 में आ जाएगा। फिर आपका जो हो जाएगा वो आपका हो जाएगा जाकर के संविधान के किस अनुच्छेद में उपाधियों का अंत की गई है? तो उपाधियों का जो अंत की गई है वो आपका किस अनुच्छेद में है? तब कहेंगे उपाधियों का अंत जो किया गया है वो आपका अनुच्छेद आपका जो किसमें किया गया तो अनुच्छेद 18 में किया गया। उसके बाद मौलिक अधिकार किस देश के संविधान से लिया गया? तो आप कहेंगे मौलिक अधिकार जो है वो किस संविधान से लिया गया है? तो आपका मौलिक अधिकार जो है वो किस संविधान से लिया गया? तो मौलिक अधिकार जो आपका लिया गया है वो आपका लिया गया है अमेरिका से लिया गया, जैसे मैंने आपको बताया। उसके बाद में आपका निम्नलिखित अधिकारों में से कौन सा अधिकार 19 के 1 के डी को अनुच्छेद 21 से मिलाकर के बढ़ाने का प्रयास किया था? तब कहेंगे वो जो है वो आपका हो जाएगा विदेश यात्रा का अधिकार, यानी कि विदेश यात्रा का अधिकार आपका जो है वो करेक्ट उत्तर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? करेक्ट उत्तर हो जाएगा। फिर आपका हो जाएगा अगला नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 21 के सदस्यों में नहीं आता है? तो एक ही निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता? तो कौन नहीं आता है 21 के दायरे में? तब कहें कि 21 के दायरे में नहीं आता है और है 22 का, 49 का। तो आप कहें कि 49 के दायरे में कौन नहीं आता है? तो 49 के दायरे में जो आता है, तो निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता? तो आप कहें कि वो मृत्युदंड तो आपका जो है वो बिल्कुल भी नहीं आएगा। उसके बाद में आपका जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 का संबंध, भारतीय संविधान का अनुच्छेद जो है वो आपका 50 का संबंध जो है वो आपका कौन है? तो आप कहें कि वो धर्म की स्वतंत्रता है। 25 में आपका जो है मैंने आपको बता दिया कि धर्म की स्वतंत्रता है। तो यहाँ पे जो है वह कुछ हम लोग क्वेश्चन बाद में कराएंगे दोस्त। तो आपका जो है वो कुछ क्वेश्चन और बचा हुआ है, तो उस क्वेश्चन को हम लोग जो है वो बाद में कराना चाहेंगे, इसलिए क्योंकि जो है वो आपका वीडियो जो है वो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो चुका है। तो इसके साथ मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक ऑल the best, जय हिंद, वंदे मातरम। और इस क्लास की PDF link video के नीचे डिस्क्रिप्शन के टॉप पे लिंक मौजूद है PDF का, जाइए वहां से डाउनलोड करिए। Thank you so much for watching this video.